Hello friends, welcome to upsc wallah। सभी फ्रेंड्स का बुनियाद बैच में बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों आज की क्लास में हम बात करेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क में federalism यानी संघवाद। संघवाद को हम पहले भी पढ़ चुके हैं एक बार, आप सभी को पता होगा कि पहले नाइन्थ में एट्थ में हम इसको एक बार देख चुके हैं, कुछ मेन मेन फैक्ट्स जान चुके हैं। आज हम जानेंगे कि अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बात करें, भारत के संदर्भ में बात करें, तब जो federalism है वह क्या है, क्या इसके ऐसे मेन प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन में किए गए हैं कि हमारे यहाँ जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसको ज्यादा मजबूत बनाता है, उसको ज्यादा जो पावर्स हैं वे दिए गए हैं, इसमें हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं federalism को। ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क में बच्चों अभी तक आपका कॉन्स्टिट्यूशन वाई एंड how हो गया, right in the Indian constitution हो गया, election and representation, executive, legislature and judiciary. अब आज हमारी जो चर्चा है वह federalism की है। ठीक है, नेक्स्ट आपको एक वीडियो मिलेगा लोकल गवर्नमेंट का and constitutional and living document and philosophy of the constitution, ये दोनों जो है वह हम साथ में कवर कर लेंगे। इस तरह से नेक्स्ट टू क्लासेस में आपका polity खत्म हो जाएगा, केवल ये बुक खत्म नहीं होगा, polity खत्म हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ के जो आपके दो बुक्स है मेंस पर्सपेक्टिव से, उसको हम बाद में कर लेंगे या वन शॉट में उसको लेकर आएंगे। इसके बाद जस्ट अब हम दूसरा सब्जेक्ट शुरू करेंगे। बहुत लंबा समय हो गया बच्चों polity पढ़ते हुए, है ना। चलो तो हम संघवाद की बात करेंगे। अच्छा, कल हमने जुडिशरी की बात की, काफी अच्छी चर्चा रही जुडिशरी को लेकर, न्यायपालिका, जिसने भी ये वीडियोस ना देखे हो, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, तो बच्चों ये वीडियोस आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, गवर्नमेंट के जो थ्री इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं, ठीक है, वो क्या काम करते हैं, कैसे उनका चुनाव होता है, क्या क्या उनकी शक्तियां हैं, नागरिकों के लिए, सिटीजन्स के लिए यहाँ पर क्या काम है, क्या उनकी भूमिका है, क्या अकाउंटेबिलिटी, और भी काफी सारे, और बहुत सारे हमने पीवाईक्यूज भी देखे साथ साथ में कि किसी पर्टिकुलर टॉपिक से जो है वह कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो आप सभी को कंटिन्यूअसली जो क्लासेस है बच्चों वह देखनी है। ठीक है, जो क्लासेस आपने अगर पिछले नहीं देखी है तो उन क्लासेस को एक बार देखिए। पीडीएफ भी आप सभी को पीडब्ल्यू के एप्लीकेशन पर मिल जाता है और जैसे ही क्लास खत्म होती है फिर शायद एक दिन बाद अपलोड होता है, सारे जो वीडियोस हैं वो आपको वहां पर देखने को मिल जाएंगे। पीडीएफ भी वही है, तो उससे नोट्स बनाओ चाहो तो, या फिर आप चाहें अगर जो जिन स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि भाई नोट्स की हमें जरूरत नहीं है, वैसे होती तो बच्चों सबको है, because of जब आप राइट डाउन करते हो तब आपकी वो हैबिट हैबिट डेवलप होती है, because of mains answer writing में, मेंस एग्जाम में आपको लिखना ही है, है ना, वहां पर कोई टिक मार्क या फिर पढ़ने वाला काम नहीं है। तो नोट्स मेकिंग आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा आपके मेंस एग्जामिनेशन में, और ये जो हैबिट है आपकी वह डेवलप होगी जब आप डेली या तो नोट्स बनाए या आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करें। सो नोट्स जो है वह बहुत अच्छी मेथड है कि आपकी जो प्रैक्टिस है वह राइटिंग की बनती रहती है, है ना। सो चलो federalism को शुरू करते हैं।
ठीक है, चलिए। सो अच्छा, आ, कल मैंने आपको जुडिशरी पढ़ाया था, कल हमारी चर्चा जुडिशरी को लेकर हुई थी, न्यायपालिका। न्यायपालिका के बारे में मैंने बहुत ज्यादा विस्तार से समझा कि भाई जुडिशरी जो वह है क्या, कैसे चुनाव होता है, रिमूवल कैसे होगा, अपॉइंटमेंट कैसे होगा जजेस का, ठीक है। और यहाँ पर जुडिशरी के जो शक्तियां हैं, जो अधिकार क्षेत्र है, जो ज्यूरिडिक्शन एरियाज है, उसकी बात की थी। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन मैं 2017 से पूछती हूँ आप सभी से कि देखो कल आ, उसके जुडिशरी के पहले एक और हमने जो चैप्टर किया था जिसमें कि हमने पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर की बात की थी, ठीक है। तो पार्लियामेंट चूंकि क्या काम कर रहा है, लॉ मेकिंग का, आपको लगेगा कि ये जो है आपका सीधा उसी क्लास से क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि NCERT में वही लैंग्वेज है दोस्तों जो लैंग्वेज यूपीएससी पूछता है। आप उसको आराम से पढ़िए एंड आपको वही लाइन्स जो है आपको डेफिनेटली आपके यूपीएससी प्रीलिम्स में मिलेंगे। देखो पीटी क्रैक करना ना थोड़ा सा ज्यादा टफ हो गया है, पीटी ज्यादा डायनेमिक है, मेंस तो चलो फिर भी समझ आता है, कुछ 19-20 जो है वह आसपास लिख लोगे, बट पीटी में अगर आता है तो आता है, वरना गया आपका वो नंबर। ऊपर से अगर लगाने की फिर भी कोशिश की, श्योर नहीं है आप, है ना, गलत चला गया तो नेगेटिव में और चले जाओगे। तो पीटी जो है वह ज्यादा टफ हो गया है और इसको क्रैक करने का यह एक मूल मंत्र है बच्चों की पीवाईक्यू पे प्रैक्टिस करो, इससे नेचर को समझो, है ना, इससे जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है उन टॉपिक को चुन लो और वो जो सारे टॉपिक्स उनको बढ़िया तरीके से कवर कर लो। तो एटलीस्ट ये रहेगा कि आपके कुछ ऐसे टॉपिक्स की अगर वहां से दोबारा क्वेश्चंस आते हैं तो वो आपसे मिस नहीं होंगे। तो सबसे पहले आपको सिली मिस्टेक्स नहीं करना है, ठीक है। इस तरह के जो क्वेश्चन, जो रिपीटेड क्वेश्चन है वो आपको गलत नहीं करने हैं, तब डेफिनेटली आप देखेंगे कि आपका जो पीटी में स्कोर है वह बढ़ जाएगा। आओ क्वेश्चन देखते हैं, इसलिए मैं अपनी हर एक क्लास में जो टॉपिक है टॉपिक्स के साथ साथ पीवाईक्यूज भी रखती हूँ, ठीक है। 2017 में पूछा गया था, तो पार्लियामेंट के बारे में यहाँ पे दो स्टेटमेंट है। फर्स्ट स्टेटमेंट आपसे कहता है कि आप private members bill is a bill presented by a member of parliament who is not elected but only nominated by the president of India. Private bill, देखो हमने देखा था कि अगर हम बिल के प्रपोज्ड की बात करें, बिल कौन पेश करता है, तो हमने जाना था कि ये दो तरीके से अगर दो अलग अलग व्यक्ति पेश करते हैं तो टाइप्स बदल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मिनिस्टर, जो मिनिस्टर है कैबिनेट में, ठीक है, अगर जो मिनिस्टर है ये बिल को प्रपोज करेगा तब हम इस बिल को कहते हैं सरकारी विधेयक, ठीक है, गवर्नमेंट बिल। लेकिन अगर मिनिस्टर नहीं है, बाकी अदर मेंबर्स है, बाकी पार्लियामेंट के और जो मेंबर हैं, अगर इसके द्वारा बिल को प्रपोज किया गया है तब हम इसको कहते हैं प्राइवेट बिल, ठीक है। अब देखो केवल इतनी थ्योरी से आपका ये फर्स्ट वाला सॉल्व हो जाएगा। नॉमिनेटेड बाय द प्रेसिडेंट ऐसा कुछ भी नहीं है, जहां पर जितनी जरूरत होती है उस टॉपिक को हम उस डेप्थ तक कवर करते हैं।
जहां से क्वेश्चन आना है हम उसको कवर करते हैं वहां से, ठीक है। तो आपको परेशान नहीं होना है बिल्कुल भी कि नहीं मैम ने बताया नहीं इसके आगे, अरे भाई इससे क्वेश्चन सॉल्व हो गया आपका। और अब हो सकता है कि गलत करवाने के लिए इसमें एक और इंफॉर्मेशन ऐड कर दी जाए, तो अब इसकी तो कोई सीमा ही नहीं है, कुछ भी ऐड किया जा सकता है। आपको सटीक पता होना चाहिए कि इसमें बस दो बातें हैं कि अगर जो मंत्री मिनिस्टर्स है अगर उसके द्वारा वह बिल पेश किया जाता है, प्रपोज किया जाता है उस बिल को, तब हम उसको गवर्नमेंट बिल कहते हैं। और अगर सेम ये कोई अदर मेंबर है, मतलब जो कि मंत्री या मिनिस्टर्स नहीं है, उसके द्वारा अगर प्रपोज किया जा रहा है इस बिल को, तब हम उसको क्या कहेंगे, प्राइवेट बिल कहेंगे, ठीक है। सो फर्स्ट रॉन्ग हो गया। सेकंड है, Recently, a private members bill has been passed in the Parliament of India for the first time in its history. अच्छा ये बताओ, इतना समय हो गया हमें इस पार्लियामेंट्री सिस्टम को अपनाए, कि अब तक ऐसा हो सकता है कि जो मंत्री ना रहा हो उसने विधेयक ना पेश किया हो? अरे भाई डेफिनेटली। सो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है ना, दोनों जो है वह इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट है। देखो ये तो आपने पढ़ लिया था तो सही कर सकते थे, ये अगर आप करंट अफेयर में चर्चा में रहते हैं, बहुत सारे ऐसे विधेयक है जो कि भाई गैर सरकारी विधेयक रहे, प्राइवेट रहे। चलो अब हम बात करेंगे federalism की, ठीक है। तो बेसिकली बच्चों ये वाला जो आपका चैप्टर है federalism, संघवाद, ठीक है। सबसे पहले हम शुरू करेंगे कि आखिर जो संघवाद है वह है क्या, ठीक है, संघवाद है क्या, क्या इसकी डेफिनेशन है। और अब जो डेफिनेशन तो खैर हम पहले समझ चुके, अब हम सीधा शुरू करेंगे कि इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में federalism क्या है और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है federalism के बारे में, उस पर हम चर्चा करेंगे। अभी तक हमने जाना था इसके पहले कि federalism का मतलब है एक से अधिक स्तर पर सरकारों का होना, है ना, more than one level of government. एक से अधिक स्तर पर अगर सरकारें हैं तो वहां पर हम उसको संघवाद कह सकते हैं। और हमने इस व्यवस्था को अपनाया, उसके पीछे रीजन था कि देश में इतनी विविधता, इतनी डाइवर्सिटी थी, और अगर हमने इस व्यवस्था को नहीं अपनाते, केवल केंद्र के पास सारी शक्तियां रहती, तो बाकी जो स्टेट है उनको क्या लगता कि हमारा डेवलपमेंट नहीं हो रहा। जब एक राज्य में से बाकी राज्य बढ़ जाते हैं, उसके पीछे जैसे छत्तीसगढ़, एमपी से छत्तीसगढ़ अलग हो गया सन 2000 में, उसके पीछे क्या रीजन था? बिहार से झारखंड, बिहार की बात करें, झारखंड की बात करें, या फिर हम उत्तराखंड की बात करें, ठीक है, तो ये सारे जो स्टेट अलग हुए उसके पीछे रीजन जानते हो सिर्फ एक ही था कि जो गवर्नमेंट है वो हमारे इस एरिया पर ध्यान नहीं दे रही है। तो अगर बच्चों यहाँ पर हमने पूरे एक देश के लिए एक ही सरकार का चुनाव किया होता, तब सोचो कितने आ, क्या हमारी जो एकता, अखंडता, संप्रभुता, सोवरेनिटी, क्या ये सारी चीजें रह पाती, सुनिश्चित नहीं रह पाती। तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेम करने वाले लोग थे, ठीक है, संविधान के निर्माता थे, उन्हें इस बात का बहुत अच्छे से ज्ञान था और इसी वजह से शुरुआत में हमने किस व्यवस्था को अपनाया, अपने यहाँ की विविधता को देखते हुए, ठीक है, तो अपने यहाँ की डाइवर्सिटी का सम्मान करते हुए लोगों को स्वायत्तता देने के लिए कि ऐसा ना हो कि हर स्टेट ये कहे कि हम अपना डेवलपमेंट खुद कर लेंगे, तुम रहने दो, तुमसे नहीं होगा। तो यहाँ पर ये देखो federalism हमने इसलिए अपना लिया, ठीक है।
इसके अलावा सेकंड देखो, भारतीय संविधान में संघवाद, ठीक है। अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, federalism इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो इसमें हम देखेंगे कि एक तो डिवीजन ऑफ पावर है, और डिवीजन ऑफ पावर में आप देखेंगे कि यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है, रेसिड्यूशन पावर है, ठीक है, कि यहाँ पर अवशिष्ट शक्तियां हैं, समवर्ती है राज्य और संघ सूची है, ठीक है। और साथ ही देखो नेक्स्ट हम देखेंगे कि भारतीय संघीय व्यवस्था में तनाव के क्या कारण है। अगर हम कन्फ्लिक्ट्स की बात करें कि कन्फ्लिक्ट्स क्या है, अगर इंडिया कोई भी फेडरल सिस्टम या कोई भी सिस्टम बच्चों ऐसा नहीं हो सकता किसी भी कंट्री किसी भी देश में कि वह डिस्प्यूट्स उसमें हो ही ना, ऐसा तो होगा ही, डिस्प्यूट्स तो होंगे। देखो ये जो स्थिति है वह पॉसिबल नहीं है, डिस्प्यूट्स तो होंगे, हाँ उसको रिजॉल्व कराने के लिए मैकेनिज्म आपके पास होना चाहिए। तो कॉन्फ्लिक्ट्स जो होंगे इंडिया के फेडरल सिस्टम के, ठीक है, कुछ उस पर बात करेंगे, जैसे इंटर स्टेट डिस्प्यूट है, है ना, नए राज्य अभी भी मांग कर रहे हैं, जैसा बुंदेलखंड रीजन मांग रहा है कि भाई वहां पे हमें नया राज्य बुंदेलखंड बना दो, या फिर आप और भी खालिस्तान की मांग सुन रहे हैं, या फिर और भी जो मांगे आप सुनते आते हैं, तो ये सारी मांगे क्या है, ये ये बताती है कि अभी भी हमें ट्रस्ट नहीं है उस गवर्नमेंट पे कि वो हमारा डेवलपमेंट करेगी, और इसलिए हमें खुद ऑटोनॉमी चाहिए, हमें खुद स्वतंत्रता चाहिए, हम अलग एक पॉलिटिकल यूनिट बन जाएंगे। तो वर्तमान में ये जो मांग है, नए राज्यों की मांग क्यों बढ़ रही है, यूपीएससी ने यहां से मेंस में क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। और उसके क्या कारण है, ये क्वेश्चन मेंस में पूछ दिया। क्या कारण है कि अपनी अलग राजनीतिक पहचान, अपना डेवलपमेंट करना, संसाधनों पर नियंत्रण करना, ज्यादा से ज्यादा आप मान लो कोई राज्य अलग से जब उसको एक पॉलिटिकल एंटिटी बता दिया गया तब उसके लिए फिर अलग से जो सम, सरकार है वह उसके लिए अनुदान देगी, केंद्र सरकार भी अनुदान देती है राज्यों को विकास के लिए। तो इस तरह की जो शक्तियां हैं, इस तरह के जो कारण है, वह हमारी संघीय व्यवस्था में एक तनाव का कारण बन जाते हैं, ठीक है। Conflicts in India federal system, इसमें काफी सारी बातें हम करेंगे कि जैसे कि गवर्नर की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये वाला जो पोर्शन है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें चार पांच बातों को हम पढ़ेंगे। अच्छा वो मैं यहाँ लिख भी देती हूँ, ठीक है। जैसे कि इसमें हम बात करेंगे federalism with the strong central government. हमारे यहाँ चाहिए, देखो इसमें कुछ पॉइंट्स लिखवा देती हूँ, उसके पहले इसको समझ लो। सशक्त केंद्रीय सरकार और संघवाद, इसका क्या मतलब है बच्चों कि federalism with a strong central government. हमारे देश में आप देखेंगे क्या राज्य और केंद्र को समान पावर है? ऐसा नहीं है। केंद्र के पास ज्यादा शक्तियां हैं, केंद्र के पास ज्यादा फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, ठीक है। तो यहां पर ये जो स्थिति है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, क्या ये सही है, क्यों नहीं है, है ना। और अगर इसमें राज्यों की हम बात करें तो उनका क्या स्थान है। और ऐसे अब यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि ऐसा मतलब हमारे देश में federalism या जो यूनिटरी एकात्मक जो व्यवस्था है, यूनिटरी जो सिस्टम है गवर्नमेंट का, कौन कौन से ऐसे प्रोविजन है जो उसको लागू करवाते हैं। फॉर एग्जाम्पल गवर्नर की व्यवस्था डेफिनेटली।
For example all India services, definitely बिल्कुल सही। फॉर एग्जाम्पल इमरजेंसी प्रोविजन, ये सारे ऐसे प्रोविजंस हैं बच्चों जो कि केंद्र को ज्यादा शक्तिशाली बनाते हैं, केंद्र को ज्यादा शक्तियां देते हैं। अब जैसे किसी स्टेट में प्रेसिडेंट जो रूल है, राष्ट्रपति शासन जो है वह लगा दिया जाए, ठीक है, वहां के जो विधानमंडल है उसको कह दिया जाए कि घर बैठो, तो यहाँ पर ऐसे में वहां का शासन कौन चलाएगा? गवर्नर चलाएगा, वहां पे जो राज्यपाल है वो चलाएगा। केंद्र की नीतियों के अनुसार केंद्र को उस पर शासन करने का अधिकार मिल जाएगा, रूल करने का अधिकार मिल जाएगा। इवन जो स्टेट के ज्यूरिडिक्शन एरिया थे अब उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वह काम कर रही है। तो ऐसे में हमारे यहाँ क्या प्रावधान है? So federalism with a strong central government. और कहीं ना कहीं क्या हमें एक मजबूत केंद्र की आवश्यकता होती है? डेफिनेटली होती है, डेफिनेटली होती है, ठीक है। इसलिए होती है बच्चों क्योंकि अगर एक केंद्र मजबूत ना रहे, ठीक है, उसके पास ज्यादा शक्तियां ना हो, तो फिर वह भारत को कैसे एक रख पाएगा? ऐसे तो हर स्टेट अपनी डिमांड करे कि भाई हमें अलग से चाहिए तो सौ राज्य बन जाए, तो ऐसा नहीं होने देना है, है ना। इसके लिए हमारे यहाँ केंद्र सरकार जो उसके पास ज्यादा शक्तियां दी गई हैं। चलो सो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पे लिखवा देती हूँ कि conflicts in India in federal system, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसकी इंग्लिश में ऊपर लिख देती हूँ ताकि हमें नीचे स्पेस मिल जाएगा, हम इसके मेन पॉइंट्स लिखेंगे, क्योंकि एक फ्लो चार्ट में जब आपके पास सारी चीजें होती हैं बच्चों, तब आप चीजों को ज्यादा सही समय, सही ठीक से, सही तरीके से ठीक से समझ पाते हो। तो यहाँ पर आपका क्या है, federalism with a federalism with a strong central government, strong central government, ठीक है, सशक्त केंद्रीय सरकार और संघवाद। चलिए अब आगे देखो कि इसमें ऐसे कौन-कौन से प्रोविजन आएंगे, उसे हम समझ लेते हैं एक बार कि आखिर तनाव के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों। तो देखो तनाव के कारण में एक तो हो सकता है कि केंद्र और राज्य के जो संबंध है इसमें किसी भी तरह से खींचातानी हो सकता है, है ना। सो यहाँ पर अगर हम सेंट्रल एंड स्टेट की बात करें, ठीक है, अगर हम यहाँ पर सेंटर एंड स्टेट रिलेशन की बात करें।
केंद्र राज्य संबंध, सेंटर एंड स्टेट रिलेशन। इसके अलावा सेकंड हम देखें कि ज्यादा स्वायत्तता की मांग करना, स्वतंत्रता की ज्यादा मांग करना, ठीक है, डिमांड फॉर ऑटोनॉमी, स्वायत्तता की मांग करना। इसके अलावा रोल ऑफ गवर्नर, राज्यपाल की भूमिका, रोल ऑफ गवर्नर, ठीक है। और यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल भी हम लिख सकते हैं, रोल ऑफ गवर्नर, है ना, आगे लिख लो, एंड प्रेसिडेंट रूल, राष्ट्रपति शासन। नए राज्यों की मांग, demand for new state, demand for new state. And last है इसमें कि कुछ भाई स्पेशल प्रोविजन की बात की गई है, जैसे कि हम नॉर्थ ईस्ट के राज्यों की बात करें या फिर हम हिल एरिया की बात करें। पहले जम्मू कश्मीर को भी स्पेशल प्रोविजन में था, है ना, स्पेशल कुछ प्रोविजन प्रावधान किए गए थे, लेकिन बाद में फिर हटा दिया गया। तो यहाँ पर इस तरीके से ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि भारतीय संविधान के संघीय व्यवस्था में प्रेशर के, तनाव के जो कारण है वह बनते हैं, ठीक है। तो स्पेशली आपको इन चारों को समझना है। क्लियर है? क्लियर है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर हमने संघीय व्यवस्था को अपनाया क्यों, ठीक है। सबसे पहले हम ये चर्चा कर लेते हैं। साइड हो रही हूँ, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। देखो नोट्स जरूर बना लिया करो, ठीक है। नोट्स अगर जिन बच्चों के अभी तक के नोट्स है क्लास 11th, ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क तक के, आप एक बार देखना बच्चों कि इतने समय में आपने जो क्लासेस किए हैं, है कोई ऐसा स्टूडेंट जिसने प्रॉपर नोट्स बनाए हो? और अब अगर आप उस नोट से पढ़ेंगे आपको पूरी क्लास याद आ जाएगी। और जो पीडीएफ आपके पास है आप उससे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो मेंस के क्वेश्चन दिए हैं अगर अब तक आपने नहीं लिखे हैं तो वो मेंस के क्वेश्चन लिखा करो, ठीक है। तो ऐसे आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखेंगे। चलो अब हम बात करते हैं कि जब हम संघवाद की बात करेंगे और यहाँ पर हमने कैसे इस जो सिस्टम है उसको अपनाया हुआ है। सबसे फर्स्ट तो देखो बच्चों कि जब हम अपने आर्टिकल वन की बात करते हैं, ठीक है, तो हमारा जो आर्टिकल वन है, यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि अनुच्छेद एक क्या कहता है। अनुच्छेद एक में इंडिया लिखा है या फिर भारत लिखा है, तो दोनों शब्द लिखे हैं, इंडिया दैट इज भारत लिखा है। देखो इंडिया दैट इज भारत, ठीक है, India that is Bharat, India भी है और भारत भी है। आप, आप देखेंगे कि कभी-कभी जैसे कि जो लोग भाषण दे रहे हैं, स्पेशली जब हम राजनेताओं की बात करते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स की बात करते हैं, तो वो, वो बार-बार इस चीज को उठाते हैं कि भारत मतलब ऐसा जहां पर वो जो गरीब लोग हैं, ठीक है, उस चीज को उठाएगा, इंडिया मतलब ऐसा जहां पर कि अमीर लोग ज्यादा है, रिच पीपल ज्यादा है। तो ये जो अंतर है वो असमानताओं को बताता है समटाइम्स शब्द, लेकिन हाँ यहाँ इस शब्द का ये एक ये अर्थ नहीं है। इंडिया दैट इज भारत, चूंकि ये दोनों ही नाम बहुत प्रचलन में थे तो ये दोनों नाम लिखे हमारे देश में। Shall be union of state, ठीक है, याद रखना बच्चों कि इसे यूनियन ऑफ स्टेट कहा गया, इसे फेडरल नहीं कहा। पढ़ हम federalism रहे, लेकिन हमने federalism में भी किसको अपनाया, हमने संघवाद में भी यूनियन ऑफ स्टेट वर्ड लिखा है, राज्यों का संघ होगा, राज्यों का संघ होगा, ठीक है, राज्यों का संघ।
तो यहाँ पर डॉक्टर अंबेडकर कहते हैं कि राज्यों का संघ हमने क्यों अपनाया, ठीक है, राज्यों का संघ हमने क्यों अपनाया, और जो आपका आर्टिकल वन है ये किन दो बातों को बताता है। तो आर्टिकल वन याद रखना, एक तो देश का नाम बता रहा है, दूसरा राजनीतिक प्रणाली को बता रहा है। देश का नाम इंडिया और भारत, और केवल एक नाम नहीं, दो नाम, ठीक है। और उसके अलावा ये बता रहा है कि ये राज्यों का संघ होगा, ठीक है, यूनियन ऑफ स्टेट। अब राज्यों के संघ में क्या क्या शामिल है, क्या राज्यों के संघ में संघ शासित प्रदेश शामिल है या केवल राज्य शामिल है, ठीक है, ये सारी बातें थोड़ा सा डीप हो जाती है। सो ये आपका आर्टिकल वन, वन है। अब आगे देखो कि नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे बच्चों कि अगर हम federalism की बात करें ये है क्या। सबसे फर्स्ट देखो ये कि एक संस्थागत प्रणाली है, एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है, एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है जिसमें कि two set of two sets of politics होता है, ठीक है। दो स्तरों पर पॉलिटिकल पार्टीज हो सकते हैं, दो स्तरों पर पॉलिटिकल गवर्नमेंट हो सकता है। एक तो है आपका नेशनल गवर्नमेंट, पूरे देश के लिए होगा, ठीक है। दूसरा है आपका स्टेट गवर्नमेंट जो किसी एक राज्य के लिए होगा। नेशनल गवर्नमेंट एंड स्टेट, या फिर हम इसको रीजनल भी कह सकते हैं, रीजनल। तो एक तरीके से एक ऐसा इंस्टीट्यूशनल एक मैकेनिज्म है, एक ऐसी संस्थागत प्रणाली है जिसमें दो स्तरों पर जो है वह पॉलिटिक्स है, ठीक है, दो स्तरों पर टू सेट ऑफ पॉलिटिक्स है एटलीस्ट। या फिर federalism का जो मतलब है वह क्या है, फेडरल का अगर हम वर्ड का मतलब देखें, मीनिंग देखें बच्चों, तो उसका मीन होता है कि more than one level of government, more than one level of government, एक से अधिक स्तरों पर सरकारों का होना, यही संघवाद कहलाता है। लेकिन अब चूंकि इलेवेंथ की बुक है तो थोड़ा सा इसमें स्टैंडर्ड बढ़ा दिया, ठीक है। तो इसमें क्या कहा गया, क्या कहा गया बच्चों कि एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है जिसमें टू सेट ऑफ पॉलिटिक्स, एक तो नेशनल, दूसरा रीजनल लेवल पर। और याद रखना कि अब जैसे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि federalism में क्या दोनों जो ये नेशनल और स्टेट स्तर पर जो गवर्नमेंट है, क्या इनको ऑटोनॉमी होती है, क्या ये ऑटोनोमस है? डेफिनेटली बच्चों ऑटोनोमस है। स्टेट या रीजनल गवर्नमेंट की जब हम बात करेंगे तो इन्हें का कुछ मामलों में स्वायत्तता प्राप्त होती है, स्पेशली जो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट हो उसमें। और इसके अलावा एक और बात सुनो कि क्या जो फेडरल गवर्नमेंट होती है, क्या यहाँ पर केवल सिंगल सिटीजनशिप होगी जैसे कि इंडिया में है? तो याद रखना कि यहाँ पर सिंगल एंड डुअल, ठीक है, राज्यों का संघ है ना, सिंगल एंड डुअल, एकल और दोहरी दोनों नागरिकता हो सकती है। जैसे कि सिंगल हमने अपनाया इंडिया ने, और दोहरी नागरिकता की जब हम बात करेंगे, अच्छा सिटीजनशिप तो लिख ही दूं मैं, ठीक है, सिटीजनशिप, एकल और दोहरी नागरिकता दोनों हो सकती हैं। डुअल सिटीजनशिप की जब हम बात करेंगे तो बच्चों ये यूएसए ने अपनाया। तो यूएसए और इंडिया के ये जो नेचर है उसमें कैसे अंतर है, देखो पहले कुछ अंतर मैं बताता हूँ। जैसे कि यूएसए ने अपनाया फेडरल वर्ड को। क्यों फेडरल वर्ड को इसलिए अपनाया क्योंकि यहाँ पर बच्चों जो राज्य थे ना वो अलग अलग थे, फिर ये मिलकर एक हो गए। ये जो राज्य थे ना ये अलग अलग थे, वही बात है कि जैसे हमने टूटी टूटी कुछ चीजों को जोड़कर एक कर लिया, वो हमारा फेडरल बन गया। उस तरीके से ये यूएसए ने इस व्यवस्था को अपनाया। अब दिखता तो इवन इंडिया में भी ऐसा ही है, दिखेगा ये दोनों दोनों चीजें सेम दिखेंगी, लेकिन इंडिया ने कहा कि ये तो यूनियन है, ये फेडरल नहीं है। और ये डिफरेंट ऐसे है कि यहाँ पर तो सब अलग थे, जुड़कर एक बने थे, हम अलग नहीं थे। हमने बस ये जो चीजें हैं वह इसलिए हमने राज्यों को इसलिए शक्तियां दी ताकि वह अपनी स्वायत्तता के साथ वहां का विकास कर सके, और साथ ही हमने यूनियन वर्ड को अपनाया। ठीक है, तो यहाँ पर यह कहा जाता है डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा कि हमने यूनियन वर्ड को अपनाया, फेडरल को नहीं, क्योंकि हमारे बीच में जो हम जो भारतीय संघ है वह किसी समझौते का नतीजा नहीं है, जैसे कि अमेरिका की गवर्नमेंट अमेरिका में हुआ। ठीक है, तो ये हो गया आपका थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन, और हमने एक यहाँ पर एक यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखा। अब देखो इसके अलावा दो तीन पॉइंट और देखने हैं हमें इसमें। फॉर एग्जाम्पल हम नेक्स्ट देखें बच्चों कि इसमें फर्स्ट हमने देख लिया इस कॉन्सेप्ट में, फर्स्ट हमने क्या देखा कि एक ऐसा इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है। अब देखो सेकंड हम देखेंगे। सेकंड है बच्चों कि इसमें टू सेट ऑफ आइडेंटिटीज होती है। पहचान की बात करें, नैतिकता की बात करें, लॉयल्टीज की बात करें, तो इसमें टू सेट होती है। फॉर एग्जाम्पल दो पहचान, दो विशिष्ट पहचान की बात क्या हो गई कि आप आप गुजराती भी हैं और आप भारतीय भी हैं, ठीक है, आप बंगाली भी हैं और आप भारतीय भी हैं। तो यहाँ पर आप अपनी पहचान आइडेंटिटी, लेकिन अगर आपको अपनी मेन पहचान बतानी हो तब आप क्या कहोगे कि हम भारतीय हैं, इंडियंस हैं। तो यहाँ पर बच्चों टू सेट ऑफ आइडेंटिटी यहाँ पर हो सकती है, एक ऐसा जो आपके रीजन से बिलोंग करती हो एक आइडेंटिटी, और दूसरी आइडेंटिटी जो आपको आपके देश से जोड़ती हो, है ना। सो यहाँ पर याद रखना है आपको कि देखो हर एक लेवल पर, each level of polity has distinct power and responsibility and has a separate system of the government. ठीक है, सेकंड में देखो ये कहा हमने, इसके मेन पॉइंट्स लिख दो। सबसे पहले तो इसमें ये है, फर्स्ट वाला यहाँ पर हो गया हमारा, ठीक है, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म वाला। सेकंड में देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये लिख लो आप कि यहाँ पर two set of two set of identity, ठीक है, टू सेट ऑफ यहाँ पर आइडेंटिटीज होगी, और इसमें एक तो जो आइडेंटिटी है वह आपके रीजन की और दूसरी आपके नेशन की हो सकती है, ठीक है। एंड साथ ही इसमें हर एक जो लेवल है ना, हर एक जो लेवल है प्रत्येक स्तर पर जो राजनीतिक व्यवस्था है उसकी अलग पहचान होगी, उसकी विशिष्ट पहचान होगी, उसकी डिस्टिंक्ट पावर होगी, ठीक है, विशिष्ट पहचान होगी और साथ ही उसका उत्तरदायित्व जो है, जो शक्तियां हैं वह भी अलग अलग होगी। तो each level of polity has distinct power and responsibility. चलो आप जल्दी से क्वेश्चन का आंसर दो, क्वेश्चन का आंसर दो जल्दी से।
क्वेश्चन है, फिर दो विशेषताओं को हमें और समझना है, फिर हम चलेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे कौन से प्रोविजन किए गए हैं जो हमारे यहाँ की federalism में सेंट्रल गवर्नमेंट को ज्यादा पावर देता है। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। दो स्टेटमेंट है बच्चों। फर्स्ट स्टेटमेंट आपसे कहता है federalism is an institutional mechanism to accommodate two set of polities. Second है the detail of this dual system of government are generally spelled out in a written constitution. संघवाद एक संस्थागत तंत्र है जो दो प्रकार की राजनीतिक व्यवस्थाओं को समायोजित करेगा और इस दोहरी प्रणाली को आमतौर पर लिखित संविधान में लिख दिया जाता है। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि क्या फेडरल गवर्नमेंट की एक विशेषता है कि यहाँ पर रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन से बात नहीं बनेगी, है ना। तो याद रखना कि ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि बच्चों अगर आपको शक्तियों का बंटवारा करना है दो एंटिटीज के बीच में, दो पॉलिटिकल एंटिटीज के बीच में, तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि एक को आपने ज्यादा पावर दे दिया, एक को आपने कम पावर दे दिया। और अगर ऐसा हो सा-, होता है आपसी सहमति से तो इनमें डिस्प्यूट इतने ज्यादा होंगे कि ये साथ में नहीं चल पाएंगे। जैसे कि अगर हम सोवियत संघ की बात करें, सोवियत संघ है ना, तो ये बहुत बहुत मतलब विश्व में एक तरह से महाशक्ति। आप सभी ने यूएसएसआर का विघटन 1991 में सुना होगा। उसके पीछे जो कारण था कि जो सभी राज्य हैं वे अपनी राजनीतिक अपनी विशिष्ट पहचान और अपने लिए अलग से ही एक सरकार चाहते थे जो, जो उस, उस, उस टेरिटोरी के लिए डिसीजंस ले, और इसलिए उसका जो स्प्लिट है वह हो गया। साथ ही जैसे कि हम अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान 1971 में पाकिस्तान का एक भाग यानी बांग्लादेश, जो पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था, वो अलग हो गया। तो इस, इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं एक राष्ट्र में अगर, अ, किसी एक स्टेट को <clears throat> या किसी एक जगह को प्रॉपर उसे लग रहा है कि उसको आइडेंटिटी नहीं मिल रही, उसको रिसोर्सेज नहीं मिल रहा, उसका डेवलपमेंट नहीं हो रहा, तो वो अलग हो सकता है, है ना। तो भारत को भी देखो बचाने के लिए, हालांकि आपको पता है कि भाई भारत में भी किस तरीके से अलग-अलग जो मांगे हैं वह उठती रहती है, अलग-अलग राज्य बनाने की मांग उठती है, कई लोग तो भाई पूरा राष्ट्र की मांग कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस तरह की जो डिमांड्स है वह ये बताती है कि लोग शक्ति और स्वायत्तता को चाहते हैं। लेकिन सोचो, सोचो कितनी बड़ी बात है कि अगर हम अपने देश की बात करें बच्चों कि आज भी जब से देश स्वतंत्र हुआ है आज भी एक तरह से पूरा अखंड भारत है, है ना, अखंड भारत है। कोई भी ऐसी जो शक्तियां जो सर उठाती हैं उसको कंट्रोल कर लिया जाता है। सोचो कॉन्स्टिट्यूशन की सफलता कितनी है, और कॉन्स्टिट्यूशन की सफलता से ज्यादा वो जो एक पॉलिटिकल मैकेनिज्म, एक प्रोसेस, वो जो सारी चीजें डेवलप हो गई हैं कि नहीं हम ऑटोनॉमी जो है वह दे सकते हैं, ठीक है, स्वायत्तता जो है वह दे सकते हैं, स्टेट लिस्ट में सब्जेक्ट बढ़ा सकते हैं, रिसोर्सेज बढ़ा सकते हैं, डेवलपमेंट कर लो, लेकिन यहाँ पर टूटने का ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि दोनों ही बातें सही लिखी हैं, बिकॉज ऑफ अगर रिटर्न, uh, कॉन्स्टिट्यूशन होगा बच्चों तभी जो डुअल सिस्टम है वह ठीक से काम कर पाएगा, क्योंकि इसमें अलग-अलग शक्तियों का विभाजन कर दिया जाता है और इस बात को हम पहले ही समझ गए। चलो, तो ये हमारा फर्स्ट हो गया, ठीक है।
अब देखो तो यहाँ पर हमने हमारी टू आइडेंटिटीज की बात हो गई। अब देखो दो और यहाँ पर पॉइंट्स आपके बचे हैं। एक तो आपका पॉइंट है बच्चों कि अगर आप चाहते हैं कि डुअल सिस्टम है, ठीक है, अगर आप ये चाहते हैं कि जो डुअल सिस्टम है वह बना रहे, तो ऐसे में जो एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है वह होना चाहिए ताकि सारी बातों को लिख दिया जाए, सारी जो बातें हैं उसको लिख दिया जाए कि जैसे कि हमारे यहाँ सेवन जो शेड्यूल है, सातवीं अनुसूची है, उसमें अलग अलग व्यवस्थाएं कर दी गई, जो सब्जेक्ट थे हमने उसको डिवाइड कर दिया कि ये जो सब्जेक्ट है वह यूनियन लिस्ट में है और यूनियन गवर्नमेंट जो है वह इस पर डिसीजन लेगी। सेम हमने किया सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट का कि उसमें जो लिस्ट हमने डाले, जो हमने सब्जेक्ट डाले, उस लिस्ट पर स्टेट डिसीजन लेगा, लॉ बनाएगा। और हमने एक कॉन्करेंट लिस्ट का भी प्रोविजन रखा कि अगर कोई विषय इतना महत्वपूर्ण है और तो वहां पर सेंट्रल और स्टेट दोनों गवर्नमेंट जो है वह नियम बनाएंगी कॉन्करेंट समवर्ती सूची के लिए, है ना, उसकी बात कर रही हूं मैं। और अगर वहां पर किसी भी तरह का लेकिन डिस्प्यूट होगा तो केंद्र सरकार का जो नियम है वह प्रभावी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जैसे कि डिफेंस है, करेंसी है, इसको कहाँ रखा गया, चूंकि ये नेशन इंटरेस्ट के सब्जेक्ट थे तो इसको राष्ट्रहित के लिए सुरक्षित रख दिया गया। अब देखो नेक्स्ट देखेंगे फोर्थ लास्ट, ये तो आपका थर्ड था और ये फोर्थ देखते हैं हम कि बच्चों to prevent conflict between the centre and state. अच्छा ये बताओ कि अगर हमारे यहाँ संविधान तो ठीक है, अगर न्यायपालिका नहीं होगी और डुअल गवर्नमेंट में अगर किसी भी तरह का विवाद होता है तब जाकर उसका निपटारा कौन करेगा, तो इसके लिए हमारे पास एक जुडिशरी होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट वो भी है ना, तो इंडिपेंडेंट जुडिशरी होनी चाहिए। लास्ट हमने देखा था कि इंडिपेंडेंट जो जुडिशरी उसका मतलब क्या होता है कि किसी तरह का बाहरी कोई हस्तक्षेप ना हो, यानी लेजिस्लेटिव का, एग्जीक्यूटिव का, ठीक है। इसके अलावा वो जो जजेस हैं, जुडिशरी में जो जजेस हैं वह बिना किसी भय के, बिना किसी पक्षपात के जो है वह अपना काम कर सके। तो यहाँ पर हमने देखा बच्चों कि एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी का होना चाहिए, क्योंकि अगर किसी एक मुद्दे पर विवाद होता है कि ये किसकी शक्ति है किसकी नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट की शक्ति कि स्टेट गवर्नमेंट की शक्ति है, तो इसके लिए डिसीजन देने के लिए हमारे पास जुडिशरी होना चाहिए। तो ये चार बातें हमने देख ली। फिर से सुनो कि अगर हम federalism की बात करें, इंडिया में federalism की इवन बात करें, तो यहाँ पर ये जो चार बातें हैं वह हमने अपनाई थी। संघवाद की ये मूल अवधारणाएं कही जाती है, ठीक है। अगर मान लीजिए क्वेश्चन आ गया संघवाद क्या है और उसकी मूल अवधारणाएं क्या कहती हैं, तब आप इन चार पांच बातों को लिख सकते हैं, ठीक है। कि आ, सबसे फर्स्ट तो एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है, एक से ज्यादा स्तर की सरकार है, अलग अलग उनके काम है, अलग अलग उनकी स्वायत्तता है। सेकंड है कि टू सेट ऑफ आइडेंटिटी है, ठीक है। और इसके अलावा हमने तीसरा देखा कि इसमें रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है और यहाँ पर एक जो इंडिपेंडेंट जुडिशरी है ताकि किसी भी तरह के जो मुद्दे हैं उनको सुलझाया जा सके, कॉन्फ्लिक्ट को सुलझाया सुलझाया जा सके। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट और आगे देखते हैं कि भारतीय संविधान में संघवाद की क्या विशेषताएं की गई है, ठीक है। वो ओवरऑल आप लिख सकते हो federalism के बारे में जो अब तक हमने चार बातें की, लेकिन अब हम स्पेशली बात करेंगे कि भारतीय संविधान में इवन है ना federalism in the Indian constitution, क्योंकि बहुत सारी ऐसी व्यवस्थाएं हैं जो हमने अलग अपनाई, ठीक है। चलो सबसे पहले शुरू करते हैं।
तो देखो बच्चों, जैसे कि शुरुआत में मैंने आपको बताया कि इवन बिफोर इंडिपेंडेंस, है ना, स्वतंत्रता के पहले ही अगर हम देखेंगे तो जो हमारे नेशनल जो स्ट्रगल हो रहे थे, ठीक है, उस मूवमेंट में जो हमारे नेशनल लीडर्स थे उन्हें बहुत पहले इस बात को समझ में आ गया था कि भारत जो है वह बहुत बड़ा देश है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम शुरुआत में देखें बिफोर इंडिपेंडेंस, कुछ कीवर्ड्स ही लिखूंगी बिफोर इंडिपेंडेंस, तो यहाँ पर जो हमारे लीडर्स थे उस वक्त के, ठीक है, नेशनल मूवमेंट के, नेशनल मूवमेंट, तो इसके लीडर्स को बच्चों ये समझ में आ गया था कि अगर आपको इस बड़े देश को अगर आपको गवर्न करना है, ठीक है, to govern a large country, to पहले गवर्न, to govern a large country, Bharat जैसे विशाल देश को अगर आपको शासन अगर आपको करना है तो यहाँ पर आपको शक्तियों का जो विभाजन है वह जरूर करना होगा। सोचो हमारे यहाँ 500 से ज्यादा प्रिंसली जो स्टेट हैं वह ब्रिटिशर्स छोड़कर गए थे और ऐसे में एक अखंड भारत को बनाना बहुत बड़ी चुनौती थी। तो जब हम इंटीग्रेशन की बात करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एकीकरण बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो यहाँ पर गवर्न करने के लिए बच्चों ये पता चल गया कि यहाँ पर divide the power between divide the power between provincial and central government. प्रांत जो थे, जो ब्रिटिश प्रांत कहलाते थे, ठीक है, एंड सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार जो है, तो बहुत जरूरी था, ठीक है, ताकि सभी को जो पावर है वह मिल सके, वह शांति से अपने विकास में योगदान दे। और उस वक्त हमें एक ऐसी मजबूत केंद्र भी चाहिए था उस वक्त हमें, जो भारत की अखंडता को, एकता को बनाए रखे, लेकिन हमें राज्यों का सहयोग भी चाहिए था। और यही एक कारण था कि हमने राज्यों को इवन उतनी स्वायत्तता दी, उतने पावर्स दिए जितने में वह अपना डेवलपमेंट कर सके। हाँ, लेकिन जो पलड़ा है वह केंद्र की तरफ भारी है शक्तियों का, ठीक है। तो बिफोर इंडिपेंडेंस हमने इस, इस चीज को चुना। तो देखो बच्चों कि अगर हम डिफरेंट डिफरेंट रीजंस की बात करें, अलग अलग जो क्षेत्र थे, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट जो रीजंस थे, क्षेत्र थे, आपको पता है कि ज्यादातर जो मांग उठ रही थी वह अलग भाषा के कारण। पहला राज्य कौन सा था भाषा के आधार पर? तो चाहे यहाँ पर हम लैंग्वेज की बात करें, ठीक है, या फिर लैंग्वेज के अलावा हम दूसरा देखें, ठीक है, चाहे हम लैंग्वेज की बात करें बच्चों, या फिर हम यहाँ पर जो बाकी रीजंस थे, ठीक है, तो यहाँ पर इसकी इनकी क्षेत्रीय विविधताओं की बात करें तो एक तो लैंग्वेज और दूसरा क्षेत्रीय विविधता, ये दो ऐसे कारण थे जो भारत के लिए कई राज्य, कई प्रांत, कई राष्ट्र बनाने में सक्षम थे। और इसी वजह से इन्हें अपने चाहे लैंग्वेज की बात करें या रीजंस की बात करें, इनके डेवलपमेंट के लिए इनको अथॉरिटी दे रही थी, ठीक है। तो इनके डेवलपमेंट के लिए, सहभागिता के लिए शेयर पावर।
ठीक है, सहभागिता के लिए और साथ ही साथ इनके सेल्फ गवर्न के लिए, सेल्फ गवर्न के लिए हमें जो ऑटोनॉमी है वह देनी, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें दो बातें हमने समझ ली। तीसरी बात है बच्चों कि हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, ठीक, संविधान सभा, ठीक है, अगर हम अपने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बात करें तो यहाँ पर एक ऐसी गवर्नमेंट का जो ढांचा है वह बनाया गया, एक जो फ्रेम तैयार किया गया बच्चों, ठीक है। ये जो फ्रेम है ये एक ऐसे प्रिंसिपल, एक ऐसे सिद्धांत पर आधारित था जिसमें हमें यूनिटी भी चाहिए थी, ठीक है, एंड यूनिटी के साथ साथ हमें कॉपरेशन भी चाहिए था। यूनिटी, लेकिन हमें यूनिटी पहले चाहिए थी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि यूनिटी, लेकिन इसका आधार क्या बनेगा बच्चों, कॉपरेशन बनेगा। तो इसी इसीलिए भी बच्चों हमें क्या करना पड़ा कि अगर हम स्टेट की बात करें तो इसे जो पावर्स है ना, इसके सेपरेट जो अधिकार क्षेत्र थे वह देने पड़े। तो इस तरह से केंद्र और राज्य की जो संकल्पना है वह शुरू होती है भारतीय संविधान में संघवाद की। और इसलिए जब अपने आर्ट, अच्छा एक बात और सुनो कि क्या आर्टिकल वन में federalism की बात की गई है? अगर हम article one India that is Bharat, union of state कहा गया या फिर federalism कहा गया? संघवाद नहीं कहा, मतलब कहीं पर भी संघवाद वर्ड का वर्णन नहीं है, ठीक है। federalism, federalism जो शब्द है बच्चों ये मेंशन नहीं है, इंपॉर्टेंट है ये बात याद रखना, ठीक है। चलो अब हम आगे बात करेंगे डिवीजन ऑफ पावर की। डिवीजन ऑफ पावर की बात करते हैं थोड़ी सी, लेकिन उसके पहले इस क्वेश्चन को देखो। Consider the following statement about federalism in the Indian Constitution, ठीक है, भारतीय संविधान में जो संघवाद है। The Constituent Assembly decided to frame a government that would be based on the principle of unity and cooperation between the centre and state and separate power to the state. Then second, the Constitution describe India article one that is Bharat shall be union of state. अगर यहीं पे फेडरल वर्ड आ जाता तो गलत हो जाता है ना, तो याद रखना कि यहाँ पर दोनों ही जो बातें हैं वह सही लिखी हुई हैं, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट देखो division of power. Division और ऑफ पावर का मतलब क्या हुआ बच्चों कि जब हमने शक्ति विभाजन का सोचा कि भाई किस तरीके से किया जाना चाहिए, शक्ति विभाजन में क्योंकि फेडरल में दो सरकारों की बात तो की गई, शक्ति विभाजन में क्योंकि हम फेडरल पढ़ रहे हैं बच्चों, तो यहाँ पर federalism में हमने मतलब क्या समझा था कि एटलीस्ट दो स्तर पर तो सरकारें होंगी। अच्छा एक बात और समझ लो यहीं पर, ठीक है, two set of political system तो होंगे, दो स्तर पर सरकारें होंगी, एक तो होगा नेशनल गवर्नमेंट डायरेक्टली समझ लेते हैं। एक तो होगा आपका नेशनल गवर्नमेंट, आपका स्टेट गवर्नमेंट। देखो जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उस वक्त तक हमारे पास ये दो ही लेवल थे, ठीक है, पहला नेशनल, दूसरा स्टेट। और आपको पता है कि तीसरा जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट आया, स्थानीय स्वशासन वाली जो बात आती है, ठीक है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जो कॉन्सेप्ट है ये सेवेंटी थर्ड एंड जो सेवेंटी फोर्थ आपका कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट था, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को कैसे पारित किया जाता है? लोकसभा को या राज्यसभा, किसी को इस पे विशेष पावर है, दोनों को समान पावर है? समान पावर है, है ना, यही समझा था हमने। हमने क्या जाना था कि संविधान संशोधन का अगर कोई प्रस्ताव है तो वह कैसे जाता है, दोनों राज्य, दोनों जो हाउसेज है, लोकसभा राज्यसभा, किसी में भी उठाया जा सकता है और दोनों के विशेष बहुमत से अलग अलग पारित होना आवश्यक है, इस पे ज्वाइंट सेशन नहीं होता। बात, पुरानी बातों को भूलना मत। तो यहाँ पर बच्चों सेवेंटी थर्ड जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था, संविधान संशोधन था, इसके माध्यम से जो ग्रामीण स्थानीय स्वशासन है, जैसे कि ग्राम पंचायतें हैं, इन सभी को जोड़ा गया ग्राम सभा, और सेवेंटी फोर जो था उसमें नगर पालिका, शहरी स्थानीय स्वशासन की जो बात है वह की गई। तो सेवेंटी थर्ड गांव ग्रामीण पंचायतों की बात करता है, सेवेंटी फोर शहरों की बात करता है, और इस तरीके से एक और स्तर जुड़ गया लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का। तो federalism में बच्चों जब नेशनल और स्टेट गवर्नमेंट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर यह कहा गया कि एक सरकार होगी जो कि संपूर्ण पूरे पूरे देश के लिए होगी। तो यहाँ पर हम ये वाली नेशनल गवर्नमेंट के लिए बात करते हैं, ठीक है, two set of government, at least two set of government. Federalism का मतलब ये नहीं होगा तीन स्तर पर सरकार है, ये नहीं होगा। हाँ, हमने इस स्वरूप को अपनाया है, लेकिन शुरुआत में हमारे यहाँ केवल दो स्तर पर ही सरकारें हुआ करती थी, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बाद में जुड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर federalism का अर्थ आता है तब यही लिखेंगे आप टू सेट ऑफ गवर्नमेंट, और यहाँ पर जो नेशनल गवर्नमेंट है बच्चों, ठीक है, नेशनल गवर्नमेंट या यूनियन गवर्नमेंट, या यूनियन गवर्नमेंट, ठीक है, तो या, याद रखना आपको वन फॉर इंटायर नेशन, ये पूरे नेशन के लिए होगी, वन फॉर इंटायर नेशन, पूरे राष्ट्र के लिए होगी। और जो सेकंड है स्टेट, ये स्टेट गवर्नमेंट के लिए होगी, केवल राज्य के लिए होगी, स्टेट के लिए होगी, या फिर जो भी रीजन हम लिख दें, ठीक है, किसी भी एक पर्टिकुलर रीजनल जो क्षेत्र है उसके लिए होगी। तो इस तरीके से टू सेट ऑफ गवर्नमेंट हो गया। इसके अलावा देखो बच्चों कि जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात करते हैं कि क्या यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट इनका अलग अलग ना, इन दोनों को ही कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट, कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक सरकारें कहा जाता है, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कि कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब क्या है, कितने बच्चों को याद आया क्या मतलब है कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का? लिमिटेड गवर्नमेंट।
लिमिटेड गवर्नमेंट। और लिमिटेड गवर्नमेंट का क्या मतलब है कि जो अधिकार क्षेत्र है सारी चीजें उसको कॉन्स्टिट्यूशन में ठीक तरीके से परिभाषित किया गया है कि केंद्र और राज्य की शक्तियां क्या क्या होंगी। तो संवैधानिक सरकारों का मतलब क्या है बच्चों? सीमित सरकार, ठीक है। ये यूपीएससी का पूछा गया क्वेश्चन है, हम पहले सॉल्व कर चुके हैं इसको। अब देखो नेक्स्ट है कि हमारे यहाँ दोनों स्तरों की जो सरकार है उनको संवैधानिक सरकार कहा जाता है। इसके अलावा आ, हमारे यहाँ क्लियरली आइडेंटिफाई किया गया है इस चीज को कि किसके क्या अधिकार होंगे, clearly identify area of activity. And next है कि अगर किसी तरह का डिस्प्यूट होता है तो इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए हमारे पास कौन सा मैकेनिज्म है? इंडिपेंडेंट जुडिशरी। तो ये व्यवस्था हमारे यहाँ की गई है डिवीजन ऑफ पावर में। इतनी ही बातें जो है वह आपको याद रखनी है। इसके अलावा देखो बच्चों, इसके अलावा आगे हम देखते हैं कि हमारे यहाँ भारत के संविधान में जो आपकी सेवन सातवीं अनुसूची है उसमें थ्री लिस्ट को बनाया गया है, ठीक है। हम देखेंगे कि डिवीजन ऑफ पावर जो है वह तीन लिस्ट में किया गया है, वही union list, state list and concurrent list. उसको हम समझते हैं। उसके पहले लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर दो। Consider the following statement about division of power. देखो क्वेश्चन हर एक टॉपिक के बाद इसलिए रख लेती हूँ क्योंकि अगर आप ऐसे दिमाग से क्लास देख रहे हैं कि केवल सुन रहे हैं, समझ कुछ नहीं रहे, तो आपको इवन क्वेश्चन जो है वह क्लिक कर जाएंगे दिमाग में कि क्या पढ़ा रही है मैम। क्वेश्चन देखो जरा, इस बारे में अगर कोई विवाद है, ठीक है, कि शक्तियां जो है वह कौन सी संघ में आएंगी, कौन सी यूनियन में होंगी, कौन सी स्टेट में होंगी, इसका जो विवाद है वह पार्लियामेंट सुलझाएगा। ऐसा संविधान में प्रावधान किया गया। Economic and financial power are centralized in the hand of the central government by the constitution. संविधान के द्वारा आर्थिक और वित्तीय शक्तियां जो है वह एक तरह से केंद्र के हाथों में केंद्रीकृत हैं। क्या होगा आंसर इसका? If there are any dispute, अभी हमने देखा कि हमने डिस्प्यूट्स की अगर हम बात करें, हमारे यहाँ जो काम ये करेगा वह पार्लियामेंट करेगी, पार्लियामेंट करेगी या फिर जुडिशरी करेगी? डेफिनेटली जुडिशरी करेगी, है ना। फर्स्ट रॉन्ग हो गया। सेकंड सही है क्योंकि हम यहाँ पर कह रहे हैं कि ज्यादातर संविधान में देखो, संविधान में हम देखेंगे कि जब हम रिसोर्सेज की बात करेंगे ना, स्पेशली फाइनेंशियल रिसोर्सेज की बच्चों, तो ये जो शक्तियां हैं वह केंद्र के पास ज्यादा है, तो इस वजह से ऑप्शन नंबर टू जो है ये सही है, फर्स्ट जो है वह रॉन्ग है। चलो अब हम नेक्स्ट देखते हैं। और यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन इन इंडिया की जब हम बात करेंगे तो देखो थ्री लिस्ट में जो है वह डिवाइड किया गया कुछ सब्जेक्ट को। आपका ये होमवर्क है, क्योंकि यहाँ से काफी सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रश्न आ जाए कि वॉर एंड जो पीस है वह किसके हाथ में है, वॉर एंड पीस की आ, का के संबंध में जो लॉ मेकिंग का काम है वह किसके हाथ में है, क्या ये यूनियन गवर्नमेंट का है, स्टेट गवर्नमेंट का या दोनों का है ना। तो याद रखना कि यहाँ पर हमने विषयों को तीन भागों में बांटा, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट। बच्चों होमवर्क है एकदम रट लेना इसको। देखो ऐसा नहीं है कि भाई मजा नहीं आता पढ़ने में, आप ऐसे पढ़ेंगे ना कि आज तो ये चीज मुझे याद करनी ही है या इतनी आंसर राइटिंग मुझे करनी है, फिर दो दिन में मुझे जैन या मंथ का या फिर दिसंबर मंथ का करंट अफेयर खत्म करना है। अगर आप अपने लिए टारगेटेड स्टडी करेंगे ना तब डेफिनेटली आपको इससे फायदा होने वाला है बच्चों। तो यहाँ पर जैसे आपने रख लिया कि भाई आज मैम ने होमवर्क दिया कि आपको जो सातवीं अनुसूची है, सेवन शेड्यूल है उसको पढ़ना है, या फिर होमवर्क में जो federalism के पांच क्वेश्चन दिए उसको कवर करना है, तो एटलीस्ट उसको एक टास्क मान के जल्दी से खत्म करने की कोशिश किया करो। जब तक खुद को थोड़ा सा पुश नहीं करोगे तब तक अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा आपको। सेल्फ स्टडी सबसे बेस्ट तरीका होता है यूपीएससी के लिए, सिविल सर्विसेज के लिए, क्योंकि बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ता है। और आप अगर ये सोचो कि भाई कोई टीचर पढ़ा दे एक घंटे की क्लास में, दो घंटे की क्लास में, दिन में तो जरूरत होती है दस घंटे पढ़ने की, टीचर तो एक घंटे ही पढ़ा रहा है, दो घंटे पढ़ा रहा है, फिर बाकी टाइम है ना। तो अपनी प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाओ, जो टीचर बता रहा है उसको करो, कोशिश करो। तो बच्चों यूनियन लिस्ट में देखो कौन कौन से सब्जेक्ट्स शामिल है। डिफेंस, ऑटोमिक एनर्जी, ठीक है, फॉरेन अफेयर्स, विदेशी मामले, वॉर एंड पीस के मामले, बैंकिंग के मामले, रेलवे के मामले, post and telegraph, airways, port, बंदरगाह, ठीक है, फॉरेन ट्रेड, करेंसी। तो यहाँ पर ये जो सारे मुद्दे हैं ना बच्चों, ये union legislature alone can make law on these affairs, ठीक है। तो ये सारे जो सब्जेक्ट हैं इसमें यूनियन लेजिस्लेचर ही केवल नियम बना सकती है, स्टेट गवर्नमेंट को कोई पावर नहीं है। अब आओ स्टेट गवर्नमेंट की लिस्ट देखें तो देखो यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा एग्रीकल्चर, कृषि, यूपीएससी ये क्वेश्चन पूछ चुका है, एग्रीकल्चर, पुलिस, ठीक है। और लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा था, आप देखेंगे यार शायद दो तीन साल पहले क्वेश्चन आया हुआ है, अभी रिसेंटली ही आया हुआ है बच्चों। आप उसमें देखेंगे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि चूंकि जेल को लेकर जो प्रावधान है, बेल को लेकर शायद एक क्वेश्चन आया था ना कि जो बेल पे छोड़ दिए जाते हैं, तो अगर वो जो प्रावधान है वह अलग अलग राज्यों में अलग अलग हो सकते हैं। उसके पीछे कारण भी तो यही है कि जेल जो है वह राज्यों का विषय है और हर एक राज्य अपने यहाँ अलग नियम बना सकता है, है ना। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर है, पुलिस है, प्रिजन है, कैदी है, लोकल गवर्नमेंट है। अब देखो लोकल गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट अगर ये कहे कि क्या लोकल गवर्नमेंट के बारे में बजट में प्रोविजन नहीं किए जाते, पंचायत और शहरों को जो शहरी स्थानीय निकाय, जो म्युनिसिपैलिटीज, नगर पालिका होते हैं, नगर निगम होते हैं, क्या उन्हें राजस्व आ, उनको देने का जो सिफारिश है क्या बजट में किया जा सकता है, संघ सरकार कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। ये बात यूपीएससी ने पूछी थी। देखो मैं आपको बातों बातों में सारे वो कॉन्सेप्ट बता देती हूँ, तो एटलीस्ट बच्चों इस चीज का फायदा उठाओ कि भाई ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको ढूंढने में शायद टाइम लग जाएगा, ठीक है। लेकिन किसी ने अगर आपको बता दिया, किसी एजुकेटर ने आपको बता दिया कि भाई यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, तो प्लीज आप उस चीज को माना करो, ठीक है।
अब देखो अगर हम भूमि की बात करें, लिकर की बात करें, जीएसटी पे सबसे ज्यादा जो मुद्दा है ना वह शराब का था। और इसके पीछे रीजन था बच्चों कि आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा जो टैक्स जो रेवेन्यू हो वह सरकार को नशे से और इन सारी चीजों से मिलता है। और इस तरीके से जीएसटी पे एक लंबा विवाद जो है वह बना रहा और फाइनली ये शुरू में डिसाइड हुआ कि लगभग तीन या चार साल की अवधि हम ऐसी रख लेते हैं कि इसका जो राजस्व जो रेवेन्यू है अभी सेंटर स्टेट गवर्नमेंट को मिलेगा, बाद में जो सेंट्रल गवर्नमेंट है बाकी सारे प्रोविजन इसके बाद में करेगी, है ना। तो कुछ चीजों को छोड़ दिया गया था क्योंकि रेवेन्यू का जो डिस्प्यूट था वह बढ़ रहा था इस पर। ट्रेड एंड कॉमर्स ये भी पूछा गया है, वाणिज्य और व्यापार ये किसके अंतर्गत आएगा, तो ये राज्यों के अंतर्गत आएगा, ठीक है। ठीक है, अगर हम लाइव स्टॉक की बात करेंगे, एनिमल हस्बेंड्री पशुपालन की बात करेंगे, स्टेट पब्लिक सर्विसेज की बात करेंगे, तो ये जो मुद्दे हैं वह स्टेट के होंगे। And normally only the state legislature, देखो नॉर्मली शब्द लिखा है, जानते हो क्यों? क्योंकि अगर मान लो यहाँ पर किसी नेशनल इशू, नेशनल इंटरेस्ट में राष्ट्रीय हित की अगर हम बात करें और ज़रूरत पड़ती है तो पार्लियामेंट जो है, पार्लियामेंट में कौन, राज्यसभा, राज्यसभा को ये अधिकार है कि वह स्टेट लिस्ट के इन विषयों पर नियम बना सकती है। ये राज्यसभा का स्पेशल पावर है, किस आर्टिकल के अंतर्गत है। नेक्स्ट है बच्चों कॉन्करेंट लिस्ट यानी समवर्ती सूची, ठीक है। इसका मतलब ये होता है, समवर्ती सूची का मतलब ये होता है कि इसमें जो भी विषय शामिल है जैसे कि शिक्षा, एजुकेशन, शिक्षा एजुकेशन, ठीक है, transfer of property, agricultural land, भूमि, भूमि की बात हो रही है कि जो कृषि योग्य भूमि है, कृषि यहाँ पर है, कृषि योग्य भूमि पे दोनों ही जो नियम है वह बना सकते हैं, ठीक है। फॉरेस्ट, जंगल, फॉरेस्ट, ट्रेड यूनियंस, ठीक है, एडॉप्शन एंड सक्सेशन की अगर हम बात करें तो चाहे हम गोद लेने की बात करें या उत्तराधिकार की बात करें, इसको लेकर सेंट्रल और स्टेट दोनों ही नियम बना सकते हैं। तो जो भी ये सूची है कंकरेंट की, so both union and state legislature alone can make law on these subjects, ठीक है। अब एक और पावर बच गया। अच्छा ये बताओ, क्या इन्होंने जो विषय बांट दिए हैं इसके अलावा कोई और विषय नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम कहें कि साइबर लॉ, अब साइबर लॉ तो किसी में नहीं लिखा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम साइबर लॉ की बात करें तो साइबर लॉ यहाँ पे किसी में नहीं है। तब हमने ऐसी शक्तियां जो बच गई, ऐसे विषय जो बच गए, उनको हमने कह दिया अवशिष्ट, है ना, रेसिड्यूरी। इसको हमने कह दिया रेसिड्यूरी पावर्स। तो बच्चों ये अवशिष्ट शक्तियां कहलाएंगी और ऐसे विषय अवशिष्ट शक्तियां बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी पूछ चुका है इसको, भाई ये तो आपको याद ही करना है, ठीक है, याद रखना। अवशिष्ट शक्तियों की जब हम बात करेंगे यानी इसमें ऐसे विषय शामिल होंगे जो कि किसी अन्य सूची में नहीं दिए गए हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने साइबर लॉ की बात की, ठीक है, तो यहाँ पर बच्चों याद रखना आपको कि जो यूनियन लेजिस्लेचर है, ठीक है, जो संघीय विधायिका है, इसको ज्यादा इसमें है, यानी हम पार्लियामेंट कह लें, पार्लियामेंट के पास ये शक्ति है, संसद के पास ये शक्ति है कि इस तरह के जो भी साइबर लॉ या फिर ऐसे विषय आते हैं जो कि इन तीनों सूची में नहीं है उस पर नियम बनाए। क्लियर है? चलो साइड हो रही है, स्क्रीनशॉट ले लो। वैसे कुछ कुछ चीजें इसमें दिख नहीं रही होगी ना, बीच वाला जो पोर्शन है, कोई बात नहीं, पीडीएफ में मिलेगा। पीडीएफ पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं? कमेंट करके जरूर बताना कि मैम पीडीएफ पढ़ते हैं, या फिर कुछ बच्चे के नहीं नहीं पढ़ते हैं, बस ठीक है मांग लेते हैं, बार बार मैसेज करते हैं, अच्छा लगता है मैसेज करना, पढ़ लिया करो उसको। चलो क्वेश्चन देखो जरा। Consider the following statement about residuary powers. आवशिष्ट शक्तियां include all other matter not mentioned in any of the list, किसी भी विषय में शामिल नहीं है, ठीक है, उन उनकी सूची है ये। Union legislature alone has the power to legislate on such matter. अकेले संघ विधानमंडल को के पास ऐसे मामलों में कानून बनाने की शक्ति है। अगर यह स्टेट भी लिख दिया जाता तो, या फिर यहाँ पर प्रेसिडेंट लिख दिया जाता तो गलत हो जाता है ना। तो यहाँ पर करेक्ट क्या होगा बच्चों? Option number C, both one and two, दोनों बातें इसमें सही लिखी हुई हैं। तो जो हमने पढ़ा वो क्वेश्चन के माध्यम से देख लिया। अब आगे हम देखेंगे federalism with a strong central government, mains में आ सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। टीटी कृष्णमाचारी, जो टीटी कृष्णमाचारी है बच्चों, इनका यहाँ पर एक कोट दिया गया है, ठीक है, संविधान सभा के सदस्य थे, इनके द्वारा ये कहा गया था नाइनटीन फोर्टी नाइन में कि मैं अपने, मतलब यहाँ पर ये कहा गया कि संविधान में जो शक्तियों का प्रवाह है वह केंद्र की ओर है। अब देखो, ठीक है, in all constitutions has been toward the centre, ठीक है, because of circumstances that have now come into being that the state have become federal or unitary welfare states from being a police, uh, police states and the ultimate responsibility as for the economic well-being of the country has become the uh, paramount responsibility of the center. तो यहाँ पर टीटी कृष्णमाचारी ने ये कहा कि जो हमारी शक्तियों का प्रवाह है वह ज़्यादातर केंद्र की ओर रहा है और यहाँ पर और बदलती हुई जो परिस्थितियां हैं उसमें कोई भी जो राष्ट्र राज्य है वह एकात्मक हो या संघात्मक हो, ठीक है, पुलिस राज्य जो है वह एक तरह से कल्याणकारी अब बन चुके हैं, वेलफेयर स्टेट बन चुके हैं और ऐसे में देश की खुशहाली जो है उसका लास्ट जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वह किसके पास होना चाहिए, केंद्र सरकार के पास होना चाहिए। और केंद्र को मजबूत जो बनाया गया है ना उसके पीछे यही भावना है कि मान लो कोई अगर हम स्टेट को हम ज्यादा पावर दे रहे हैं और वह बुरा कर बैठे देश का भी अपना भी, तब क्या होगा। तो ऐसे में ये जो फाइनल जो एक अकाउंटेबिलिटी है वह किसके पास होनी चाहिए, देश को एक तरह से करने की, एक रखने की, तो ये केंद्र सरकार के पास, यूनियन गवर्नमेंट के पास, ठीक है। चलो अब हम देखते हैं कि आखिर भारत में कौन कौन से जो प्रावधान है वे किए गए हैं, ठीक है, केंद्र सरकार के, मतलब federalism with a strong central government, इसकी हम बात करते हैं कि हमारे अगर हम संविधान की बात करें तो उसमें क्या क्या प्रोविजन किए गए हैं।
एक क्वेश्चन पहले आप सभी के लिए, the framer of the constitution believe that we are required a federal constitution. हमें क्यों आवश्यकता है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन की? That would accommodate diversity. They also wanted to create a strong centre to stem disintegration, to stem disintegration, bring about social and political change. नीति निर्माताओं को ये लगा था कि हमें आवश्यकता है क्योंकि विविधताओं को समायोजित करेगा, विघटन को रोकेगा और मजबूत केंद्र बनाएगा, सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन लाएगा, इस वजह से। तो तीनों ही ये कारण है, ठीक है। तो देखो बच्चों, कभी भी ये आता है ना कि क्या हमें, अगर आपका इस पे क्या व्यू बना कि वर्तमान में मान लीजिए अगर आप देखते हैं कि किस तरीके के कौन-कौन से जो राज्य हैं वह इस तरह से मांग कर रहे हैं, ज़्यादा स्वायत्तता की मांग कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्यों हमने इस फेडरल सिस्टम को अपनाया, क्या प्रोविज़न है, तब आपको यही सारी बातें लिखनी है, ठीक है। चलो तो देखते हैं हम इसमें एक एक करके जो है कुछ पॉइंट्स को समझते हैं। तो सबसे पहले तो है, सबसे फर्स्ट हम देखते हैं कि आखिर कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रावधान किए गए हैं, ठीक है, हम उसको समझते हैं। Important provision, important provision that create, काफी सारे बच्चों को लग रहा था बुक इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं थोड़ा सा धीरे चल रही हूँ क्योंकि आप सभी के मैसेजेस थे कि मैम थोड़ा सा स्लो पढ़ाइए, ठीक है। तो यहाँ पर इस वजह से बच्चों को, चूंकि ये इंपॉर्टेंट है तो आपके जो नेक्स्ट लास्ट I think 3 आपके लेक्चर्स जो रह गए उसको शांति से ऐसे ही धीरे से पढ़ लो, ठीक है। Then उसके बाद फिर हम जो नेक्स्ट देखते हैं सब्जेक्ट जो शुरू करेंगे उसमें थोड़ा सा स्पीड में चलेंगे, क्योंकि शुरुआत की जो आपकी NCERTs है उसमें ज़्यादा नहीं होता है पढ़ने को, लेकिन लास्ट में जब आप देखेंगे इलेवन ट्वेल्थ में बहुत ज़्यादा मटेरियल होता है। Important provision that create a strong central government, that create a strong central government, ठीक है, कि आखिर ऐसे कौन से प्रावधान हैं जो कि एक मजबूत केंद्र सरकार को बनाते हैं। तो देखो एक फर्स्ट हम जो प्रावधान पढ़ते हैं बच्चों ये है, आप अगर आर्टिकल 3 को जानते हैं, कभी आपने पढ़ा है कि आर्टिकल 3, अनुच्छेद 3, ठीक है, आर्टिकल 3 ऐसा प्रावधान करता है कि जो राज्य का अस्तित्व है और जो उसकी भौगोलिक सीमाएं हैं, ठीक है, जो उसका एग्जिस्टेंट है, जो उसकी टेरिटोरी है, उसको निर्धारित करने के लिए जो संसद है वह स्वतंत्र है, ठीक है। तो आर्टिकल 3 ये कहता है बच्चों की जो पार्लियामेंट है ना, वह किसी राज्य से उसका जो राज्य क्षेत्र है उसको अलग करने या फिर दो राज्यों के कोई कोई राज्य क्षेत्र मिलाकर एक राज्य घोषित करने या फिर एक राज्य को कई राज्यों में बांटने के लिए स्वतंत्र है। तो यहाँ पर भौगोलिक मैप जरूर चेंज नहीं कर सकती, फिजिकल मैप चेंज नहीं कर सकती, बट पार्लियामेंट के पास आर्टिकल 3 के, आर्टिकल 3 जो है इसके अंतर्गत यह पावर है कि वह पॉलिटिकल मैप को चेंज कर सकती है।
ठीक है, आप जो पॉलिटिकल मैप देखते हैं ना, जिसमें कि आप देखते हैं कि भाई जैसे दमन द्वीप है, दादरा नागर हवेली है, पता होगा आपको 2020 में जनवरी के आसपास उसका जो मर्जर है वह कर दिया गया। तो यहाँ पर बच्चों आर्टिकल थ्री क्या कहता है? आर्टिकल थ्री अनुच्छेद जो आपका तीन है, ये कहता है कि स्टेट का जो एग्जिस्टेंस है, जो अस्तित्व है एंड इसकी जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है एंड इसकी जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, ठीक है, in the hand of the parliament, ये पार्लियामेंट के हाथ में है, संसद के हाथ में ये शक्ति है कि वह भौगोलिक नहीं मतलब राजनीतिक जो मैप है उसको अपने अनुसार चेंज कर सकती है। ये पहली बात हो गई, ठीक है। अब देखो कि इसमें सेकंड जो प्रोविजन है बच्चों वो ये बताते हैं, जैसे कि हम इमरजेंसी पावर्स की बात करें, और ये यूपीएससी ने पूछा हुआ है, यहाँ पे मैं स्टार लगा देती हूँ पहले, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या जो आपातकालीन शक्तियां हैं वह केंद्र को ज्यादा शक्ति देती है, डेफिनेटली देती है। तो यहाँ पर हम आपातकालीन प्रावधान इमरजेंसी पावर्स की, हमारे कुछ संविधान निर्माताओं का ये कहना था कि हमारे संविधान की खूबसूरती है कि आपातकाल में इसकी जो व्यवस्था है वह संघात्मक से एकात्मक हो जाती है। संघात्मक का मतलब क्या है कि दो स्तर पर सरकारों का होना, और एकात्मक का मतलब है एक ही सरकार का होना, एक महत्वपूर्ण और एक शक्तिशाली सरकार का होना। तो यहाँ पर इमरजेंसी जो पावर है, जो आपातकालीन प्रावधान है बच्चों, ठीक है, याद रखना कि ये जो इमरजेंसी पावर है ना, ये बहुत ही ज्यादा एक जो हमारा फेडरल सिस्टम है ना, जो हमारा फेडरल सिस्टम है इसको टर्न कर देती है, इसको बदल देती है किसमें, यूनिटरी गवर्नमेंट, एकात्मक व्यवस्था, ठीक है। और यहाँ पर केंद्र को जो शक्तियां हैं वह ज्यादा दी गई हैं, तो इमरजेंसी पावर में केंद्र के पास ये जो अधिकार है वह आ जाता है कि वह स्टेट के जो सब्जेक्ट है ज्यूरिडिक्शन के उस पर नियम बनाए। तो यहाँ पर एक तरीके से चाहे हम यूनिटरी की बात करें, चाहे हम सेंट्रलाइज की बात करें, केंद्रीकृत की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर सेंट्रलाइज गवर्नमेंट और साथ ही बच्चों इमरजेंसी जो पावर है ये सेंट्रल गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट है इसको ये राइट देते हैं कि जो स्टेट के अधिकार क्षेत्र हम कह दें, ठीक है, स्टेट के जो लेजिस्लेचर जो एरिया है ना, इसमें हस्तक्षेप कर जाए। तो इसमें लॉ मेकिंग जो है वह किसको मिल गया, सेंट्रल गवर्नमेंट को मिल गया। सो इमरजेंसी जो प्रोविजन है ये क्या कर रहे हैं, ये हमारे यहाँ एक सेंट्रलाइज जो गवर्नमेंट है, केंद्रीकृत सरकार, ठीक है, इसका एक हिंदी वर्ड लिख देती हूँ, कि आपातकालीन जो प्रावधान है वह एक केंद्रीकृत सरकार की बात, केंद्रीकृत का मतलब कि सारी शक्तियों का जो स्रोत है वह एक केंद्र में हो गया, ठीक है। तो ये इमरजेंसी प्रावधान हो गए। अब हमने यहाँ पर क्या जाना था कि जो राज्यों का अस्तित्व है और जो भौगोलिक उनका, उनकी जो इंटीग्रिटी है वो पार्लियामेंट, वो संसद के हाथ में है। अब तीसरी और इम्पोर्टेंट बात हम समझते हैं और इसमें ये कहा गया है बच्चों कि ज्यादातर जो फाइनेंशियल जो पावर है, जो वित्तीय शक्तियां हैं ना, इनका जो झुकाव है वो ज्यादातर केंद्र की तरफ है। तो आय के जो संसाधन है उस पर केंद्र का नियंत्रण है। Very effective financial power and responsibility. Revenue generation का जो कंट्रोल है ना, रेवेन्यू जनरेशन का जो कंट्रोल है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। और साथ ही बच्चों जो ज़्यादातर जो राज्य है ना, जो स्टेट है ना, ये ये कोशिश करते हैं कि केंद्र से इनको अनुदान मिल जाए, केंद्र से इनको सहायता मिल जाए और ये उस पर निर्भर करते हैं। तो जो यहाँ पर स्टेट है बच्चों, state are mostly dependent, states are mostly dependent on grants, अनुदान। ये तीसरी बात हो गई, ठीक है। अब हम समझते हैं इसका चौथा प्रोविजन, और ये जो चौथा प्रोविजन है बच्चों ये कहता है कि राज्य को, है ना, राज्य सरकार को हटाने की अगर हम बात करें तो राज्यपाल के पास ये अधिकार है कि वह विधानसभा को भंग कर सकता है, वह विधानसभा को क्या कर सकता है, भंग कर सकता है। तो यहाँ पर गवर्नर वाला प्रोविजन लिख लेते हैं। गवर्नर के पास ये पावर है कि वह क्या करेगा, रिकमेंडेशन करेगा, रिकमेंडेशन करेगा राष्ट्रपति से, केंद्र सरकार से for dismissal of the state government, राज्य सरकार को, है ना, भंग, राज्य सरकार को हटाने का, and the dissolution of an of the assembly, जो स्टेट की जो असेंबली है उसको भंग करना, राज्य सरकार को बर्खास्त करने का जो सुझाव है। तो राज्यपाल, देखो बार बार जो मेंस में क्वेश्चन आ रहा है वो यहाँ से आता है कि अगर हम राज्यों की भूमिका कहें वह केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में होती है, और ऐसे राज्य राज्यपाल जो है वह, ये एक बहुत बड़ा एक विवाद आता है कि अगर ज़्यादातर ये विवाद वहाँ उठता है या फिर उन राज्यों की सिफारिश की जाती है कि यहाँ का जो कामकाज है इस राज्य का वह संविधान के अनुसार नहीं चल रहा है, जहाँ पर विपरीत पार्टी की सरकार होती है, तो ऐसे में जो वो पक्षपात है ना वह साफ दिखता है। अगर आप एक चीज देखेंगे बच्चों के, जैसे इलेक्शन खत्म होते हैं और उसके बाद जो नए राज्य नए राज्यपाल वगैरह बन रहे होते हैं तो सरकारें अलग बन रही है स्टेट गवर्नमेंट की, वो तो ठीक है, लेकिन जब हम राज्यपालों की बात करेंगे कि अगर केंद्र में नई पार्टी की सरकार आई तो वो जल्दी जल्दी से राज्यपाल बदल देती है, हर जगह के अपने अपने लोग बिठा देती है, उसके पीछे सीधा सा रीजन आपको साफ दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरीके से ना केवल फाइनेंशियल पावर, ना केवल आपातकालीन व्यवस्थाएं, बल्कि गवर्नर की अगर हम बात करें तो इनका जो एक विवाद है वह काफी बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पर। अब आगे देखते हैं हम एक और जो यहाँ पर है कि बच्चों अगर हम राज्यसभा की बात करें तो इसके पहले ये बताओ, हम राज्यसभा की चर्चा कर चुके हैं ना कि राज्यसभा के पास एक स्पेशल पावर है, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पर राज्यसभा की बात करते हैं। तो राज्यसभा के पास क्या स्पेशल पावर था, विशेष शक्तियां क्या थी कि वह स्पेशल पावर कि वह स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पर, स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पर लॉ मेकिंग कर सकता है अगर उसे लगता है कि राष्ट्रहित में ऐसा जरूरी है तो, ठीक है। और साथ ही बच्चों अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को ये काम करना है तो राज्यसभा से उसको रेक्टिफाई कराना होगा, राज्यसभा से उसकी जो अनुमति है वह लेनी होगी, ठीक है। तो एक यहाँ पर हमने राज्यसभा वाली बात कर ली। अब देखो एक और पॉइंट हम इसमें जो नेक्स्ट समझते हैं, राज्यसभा की बात हो गई। नेक्स्ट है इसमें आर्टिकल 257, ठीक है। आर्टिकल 257, आर्टिकल 257 आपका ये काम रहेगा, आपको सारे ऐसे जो आर्टिकल है ना वो आपको याद करने होंगे, वो आपको छांट के अलग करने होंगे जो कि केंद्र सरकार को ज्यादा प्रावधान देते हैं। आर्टिकल 257 ये कहता है बच्चों की संघ की कार्यपालिका में कोई भी अड़चन नहीं आनी चाहिए, राज्य अपना जो सरकार है वह कुछ इस तरीके से चलाएंगे कि जो यूनियन गवर्नमेंट है वह डिस्टर्ब ना हो, ठीक है। ये आर्टिकल 257 कहता है, मतलब एक तरीके से ये आर्टिकल चेतावनी दे रहा है और अगर आपने इसका पालन नहीं किया तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है कि भाई जो केंद्र सरकार है वह इस, इस संबंध में सोच सकती है कि किसी भी राज्य का प्रशासन संविधान के अनुसार नहीं चलाया जा रहा, क्योंकि संविधान में 257 आर्टिकल लिखा हुआ है। और इसका मतलब ये हुआ कि हमारे संविधान में कुछ ऐसे प्रावधान किए गए हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है, पावरफुल बनाया गया है, ठीक है। अब देखो यूपीएससी ने जो क्वेश्चन पूछा था आपातकाल के अलावा एक और पॉइंट जिसमें लिखा था कि जो हमारी अखिल भारतीय सेवाएं हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज, कौन कौन है ऑल इंडिया सर्विसेज में? सबकी पहली पसंद है, सबको आईएएस बनना है। तो यहाँ पर ऑल इंडिया सर्विसेज में याद रखना कि इसका जो पूरा मैकेनिज्म होगा वह कैसा होता है, इंटीग्रेटेड होता है, एक तरीके से इंटीग्रेटेड होगा, एकीकृत होती है, पूरे देश के लिए होती है ये सेवाएं, ठीक है। केंद्र सरकार नियुक्ति करेगा, लेकिन इनकी जो नियुक्ति वजह स्टेट में होती है तो एक तरह से उनके सुपर स्टेट के सुपरविजन में काम करेगी, लेकिन अगर किसी भी तरह का इन पर कोई डिसिप्लिनरी अगर कोई एक्शन लेना है तो वह केवल सेंट्रल गवर्नमेंट ले सकता है। तो यहाँ पर जो ऑल इंडिया सर्विसेज है ना बच्चों, ये इनको, इनका अपॉइंटमेंट कौन करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। और आपको पता हो कि डेपुटेशन पे ये वापस जा भी सकते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट फिर से ज्वाइन कर सकते हैं। और ऐसे में ऑल इंडिया सर्विसेज को माना जाता है कि एक तरह से जब केंद्र नियुक्ति कर रहा है, राज्य इनके कुछ राज्य इनका निलंबन बाकी सब कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो शक्तियां हैं वह क्या करती है, केंद्र का एक तरह से जो वर्चस्व है वह बढ़ाती है, क्योंकि ये केंद्र के अधिकारी कहे जाते हैं। तो यहाँ पर ये हो गया आपका ऑल इंडिया सर्विसेज वाला, ठीक है। अब देखो एक और पॉइंट बचा, उसे और हम समझ लेते हैं। और बच्चों ये पॉइंट आपसे कहता है कि अगर हम आर्टिकल 33 एंड 34, देखो 257 की बात हो गई, इसके अलावा आर्टिकल, ठीक है, आपका 33 एंड 34, 32 तक तो आप सभी को बहुत अच्छे से याद होगा, 12 से 35 है ना, आर्टिकल 12 से लेके 35 जो आपके फंडामेंटल राइट्स में आते हैं पार्ट 3, तो आपको 32 तक तो याद होगा कि भाई 32 जो आर्टिकल है वह कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज वाली बातें करता है, संवैधानिक उपचार की बात करता है। 33, 34 वही रुक जाते हैं, उसके आगे नहीं बढ़ते। तो यहाँ पर ये जो आर्टिकल है ये यूपीएससी पूछ चुका है और बेसिकली इसमें सैनिक कानून की बात की गई कि मान लो कहीं मार्शल लॉ लगा हुआ है तो वहां पे देश में शांति व्यवस्था उस पर्टिकुलर एरिया में बनाए रखने के लिए जो संसद है, जो वह कानून, जो भी कानून उस वक्त मार्शल लॉ बनाए, ठीक है, जो भी कानून उस वक्त जो सैनिक सेना जो है वहां पर शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए उस एरिया को कंट्रोल करने के लिए बनाए, उसको जायज ठहरा देती है। फॉर एग्जाम्पल अफसपा, सशस्त्र बल जो आपने विशेषाधिकार अधिनियम सुना है कि किसी व्यक्ति को संदेह के आधार पर पूर्वोत्तर के कुछ राज्यों में जो सशस्त्र पुलिस है वह उनको सीधा गोली मार सकती है कि वो उन पर अटैक करने वाले थे टाइप से, या फिर मतलब जो भी उन्हें फील होता हो। तो अगर कहीं पर मार्शल लॉ लागू है तो वहां पर पार्लियामेंट के नियम नहीं चल रहे, वहां पर अगर सैनिक शासन लगा हुआ है, मार्शल लॉ लगा हुआ है, वह अपने अकॉर्डिंगली वहां पर लॉ बना सकते हैं। और ऐसे में उसमें शांति स्थापित करने के लिए, ठीक है, इस उद्देश्य से जो संघ सरकार है वह किसी भी कानून को ओके बोल देती है, जायज ठहरा देती है, भले वह सही ना हो। और ऐसे में सशस्त्र बल विशिष्ट शक्ति अधिनियम यानी अफसपा एक बहुत बड़ा ऐसा कानून है जिसे देखा जाता है कि केंद्र सरकार की तानाशाही है, सब कुछ ठीक है फिर भी अफसपा। हालांकि आप देखेंगे कि अब आ, बहुत कम ऐसे क्षेत्र है पूर्वोत्तर के, बहुत कम ऐसे राज्य बचे हुए हैं जिसमें ये लगा हुआ है, कई जगह से इसको हटा लिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर चलो इसका एक स्क्रीनशॉट खींच लो, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है बच्चों, कौन कौन से प्रोविजन है जो कि आपके सेंट्रल गवर्नमेंट में, सेंट्रल गवर्नमेंट को स्ट्रांग बनाते हैं। क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं आगे, कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए जाएं। चलो क्वेश्चन का आंसर दो। Consider the following statement about important provision that create a strong central government.
Very existence of the state including its territorial integrity is in the hand of the parliament. अपनी क्षेत्रीय अखंडता सहित राज्य का अस्तित्व संसद के हाथ में है। सेकंड आपसे कहता है emergency provision which can turn our federal polity into a highly centralized system once emergency is declared. ठीक है कि अगर हम इमरजेंसी प्रोविजन की बात करते हैं, आपातकालीन प्रावधान, तो यहाँ पर आपातकाल घोषित होने के बाद जो हमारी संघीय व्यवस्था है वह अपने आप केंद्रीकृत में बदल जाती है। Central government has many revenue source and the state are mostly dependent. केंद्र सरकार के पास कई राजस्व के ऐसे स्रोत हैं और राज्य जो है वह ज्यादातर निर्भर ही है इन पे। तो यहाँ पर आपको क्या आपसे पूछा कि करेक्ट कौन सा है, करेक्ट पूछा है बच्चों आपसे, बताइए जरा। डेफिनेटली है ना, जो आप सोच रहे हैं कि मैम इसमें सभी जो कथन है वह सही लिखे हुए हैं, बिल्कुल सही। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Consider the following statement. The governor has certain power to recommend dismissal of the state government and dissolution of the assembly. The governor has the power to reserve a bill passed by legislature, state legislature for assent of the president. राज्यपाल के पास राज्य सरकार को बर्खास्त करने, विधानसभा को भंग करने की सिफारिश करने की शक्तियां हैं और राज्यपाल अपने पास राष्ट्रपति की सहमति के लिए राज्य विधानमंडल के द्वारा पारित विधेयक को आरक्षित करने की शक्ति देता है। आपके लिए एक और आर्टिकल दे रही हूं, आर्टिकल 200, पढ़ना इसको कि आखिर ये आर्टिकल क्या कहता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये दोनों ही बातें जो है वह सही लिखी हुई हैं। अब देखो बच्चों, तो यहाँ पर इमरजेंसी प्रोविजन और यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल जो है वह लागू कर देना किसी स्टेट में, ये तो एक तरीके से बता ही रहे कि भाई केंद्र सरकार के पास ज्यादा शक्तियां हैं। लेकिन नेक्स्ट वन is कि जब हम देखते हैं कि देखो स्टेट लेजिस्लेटिव में मान लीजिए राज्य सरकार के द्वारा कोई जो कानून है, ठीक है, कोई जो विधेयक है उसको पारित कर दिया और लास्ट जो सहमति है वह राज्यपाल के पास पहुंची, राज्यपाल उस पर अपने साइन कर देगा तो वह लॉ बन जाएगा। लेकिन राज्यपाल के पास ये अधिकार होता है कि राज्यपाल उस कानून को राष्ट्रपति की सिफारिश, राष्ट्रपति की सहमति, राष्ट्रपति के कंसेंट के लिए रख ले, ठीक है, आरक्षित कर ले, एक तरह से उसको रिजर्व कर ले, एक तरह से वीटो ही लगाना हो गया। तो यहाँ पर अगर आरक्षित कर लिया गया तो ऐसे में तो राज्य सरकार के कई ऐसे जो, ठीक है, पास करते जाओ बिल, दोनों सदन से करते जाओ, जहां पर दो सदन है, नहीं है तो केवल विधानसभा कर दे उस स्टेट में। लेकिन ऐसे में अगर गवर्नर जो है वह किसी जायज जो बिल है उसको रोक लेता है, जरूरत है उस कानून को बनने के लिए, फिर भी रोका जा रहा है, तो एक तरह से इसको जो है वह समझा जाता है कि ये जो है वह केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं और एक तरीके से यहाँ पर एक अनावश्यक शक्ति जो है वह महसूस होती है कि गलत शक्ति दे रखी है। ठीक है, और स्पेशली ये जो फर्स्ट आप देखते हैं कि वहाँ की जो।
सरकार को बर्खास्त करने की और विधानसभा को भंग करने की जो बात है, ये ज़्यादातर ऐसे ही राज्यों में क्यों होती है जहाँ पर मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट वाली पार्टी आ, सरकार में नहीं है। तो यहाँ पर मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट में ए पार्टी है, किसी स्टेट में भी ए पार्टी है, तब तो ठीक है, लेकिन अगर किसी स्टेट में बी पार्टी है, सेंट्रल गवर्नमेंट में ए है, देन क्या होगा? तो ऐसे में प्रॉब्लम बढ़ जाती है, ठीक है, ऐसे में पक्षपात दिखाई दे जाता है। नेक्स्ट है consider the following statement. There may be occasion when the situation any demand that the central government need to legislate on matter from the state list. ऐसे अवसर हो सकते हैं जब स्थिति ऐसी मांग करे कि केंद्र सरकार राज्य सूची के मामलों पर कानून बनाए। तो इसके लिए क्या आवश्यक होता है? दिस इज पॉसिबल, ये संभव है। Move to move is rectify by the Lok Sabha, अगर लोकसभा इस कदम की पुष्टि कर दे। This is possible if move is rectify by the Rajya Sabha, Rajya Sabha इसकी सहमति दे दे। This is possible if rectify by the both houses with the with the special majority. यही आंसर होना चाहिए ना कि दोनों सदन हो और उसी के साथ साथ स्पेशल मेजोरिटी से भी इसको लागू किया जाए, कंसेंट एक सहमति दी जाए, तभी जाके आ, किसी स्टेट लिस्ट पर। जब पहले ही हमारी बात हो गई कि राज्यसभा के पास यह स्पेशल पावर है, तब तो कुछ सोचना ही नहीं बनता बच्चों। ऑप्शन नंबर बी आंसर है, ठीक है। This is possible if the move is rectified by the state, बिल्कुल भी नहीं, ऑप्शन नंबर बी। आर्टिकल 257 को देखो जरा। आर्टिकल 257 क्या कहता है कि the executive power of every state shall be do exercise is not to impede of the prejudice the exercise of the executive power of the union. ठीक है कि केंद्र सरकार प्रत्येक राज्य की जो कार्यपालिका शक्ति है वह अपनी शक्तियों का इस प्रकार प्रयोग करेगा कि जो संघ की कार्यपालिका है उसमें किसी तरह की कोई बाधा ना पहुंचे। ठीक है, ये आर्टिकल 257 क्लॉज 1 कह रहा है, या उस पर कोई प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े। ठीक है, चलो अब देखो बच्चों कि हमने इंटीग्रेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम की बात की, थोड़ी सी चर्चा और करते हैं। इंटीग्रेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम याद रखना कि अगर हम यूनिटरी गवर्नमेंट की बात करें या फेडरल स्ट्रक्चर की विशेषता देखें तो ये उन दोनों की विशेषता है। यूनिटरी यानी एकात्मक, तो केंद्र के चूंकि केंद्र ने नियुक्त किया है, पावर भी ने इन पर अनुशासनात्मक डिसिप्लिनरी अगर किसी भी तरह का कोई एक्शन करना है तो वो भी पावर केंद्र सरकार के पास है। तो यहाँ पर एक तरीके से इंटीग्रेटेड जो जो एडमिनिस्ट्रेटिव अगर हम सर्विसेज की बात करें, प्रशासनिक सेवाएं जिनका एकीकरण किया गया पूरे देश के लिए, ये वही है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो टेरिटोरी की अगर हम बात करते हैं, एक तरह से बच्चों इंटायर जो टेरिटोरी है वह इनका वर्किंग एरिया होगा इन सर्विसेज इन ऑफिसर्स का, है ना। An IAS officer who become the collector और IPS who serve the commissioner of police under the control of central government. अब देखो कि पूरे देश में यही सेवाएं लागू हैं, पूरे देश के लिए यही सेवाएं हैं और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में पूरा देश नहीं हो गया? बिल्कुल हो गया।
अब हम चलते हैं तनाव की बात करते हैं, थोड़ा सा ना कॉन्फ्लिक्ट्स की बात करते हैं कि भारतीय संघीय व्यवस्था की अगर हम बात करेंगे तो इसमें ऐसी क्या प्रॉब्लम्स हैं जो अभी चल रही हैं, तनाव के क्या मुद्दे हैं। तीन चार बातें हम करते हैं। सबसे फर्स्ट है सेंटर स्टेट रिलेशन, ठीक है, केंद्र राज्य संबंध। तो देखो बच्चों, अगर हम देखेंगे कि किस तरीके से केंद्र और राज्य के बीच में जो संबंध बनते हैं, जो फेडरल स्ट्रक्चर जो ये पूरा बन रहा है, जो फेडरल रिलेशन हो रहा है, वह कई तरीकों से, वह राजनीतिक प्रक्रियाओं से प्रभावित होता है कि किस तरह की राजनीतिक गतिविधियां जो है वह चल रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सेंटर आर ई वाला आता है, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखना कि इसमें हम तीन बातों को पढ़ने वाले हैं आगे कि थ्री स्टेजेस में हमने अलग-अलग देखा कि कैसे ये जो फेडरल जो रिलेशन थे सेंट्रल स्टेट के बीच में वह चेंज हो गए। सेकंड हम इसमें बात करते हैं केंद्र राज्य संबंध लिख लो, ठीक है, डिमांड फॉर ऑटोनॉमी, स्वायत्तता की मांग करना, स्वतंत्रता नहीं स्वायत्तता है ना, स्वायत्तता मतलब काम करने के लिए या फिर अधि और, और ज्यादा जो अधिकार है उसकी डिमांड करना। नेक्स्ट है तब तनाव उत्पन्न होगा, ठीक है। थर्ड है इसमें role of governor and president rule, role of governor and president rule, president राष्ट्रपति शासन, ठीक है, ये यहाँ पर तनाव उत्पन्न करने वाला एक कारक हो सकता है। फिफ्थ है इसमें डिमांड फॉर न्यू स्टेट, नए राज्यों की मांग। आप स्वतंत्रता के बाद देख लीजिए कि किसी भी नाम पर बने हो, बट हमारा जो पॉलिटिकल मैप है वह काफ़ी चेंज हो गया है। और लास्ट है इसमें इंटर स्टेट डिस्प्यूट, ठीक है, अंतर्राज्यीय जो विवाद होते हैं, इंटर स्टेट डिस्प्यूट। अब ये जो विवाद है वह ज़मीन को लेकर भी हो सकते हैं, जो यह जो विवाद है वह भूमि, पानी को लेकर भी हो सकते हैं, जैसे कि आपने कावेरी नदी जो विवाद है वह सुना होगा। तो centre state relation, demand for autonomy, rule of the governor, है ना।
Role of the government governor. तो सबसे फर्स्ट है इसमें, सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन है वह आपका consider the following statement. In the 1950s and early 1960s the foundation of our federalism was laid under the Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru के द्वारा 1950 से 60 के दशक की, ये हम फर्स्ट पॉइंट इसको समझने जा रहे हैं जो कि है सेंटर स्टेट रिलेशन, ठीक है। और याद रखना बच्चों कि यहाँ पर क्या है, क्या है कि अगर हम केंद्र राज्य संबंधों की बात करते हैं तो केवल जो संविधान है वह तो केवल एक फ्रेमवर्क देता है, असली किस तरीके से ये बिल्ड होंगे, किस तरीके से बनेंगे, उसके लिए पूरी राजनीतिक प्रक्रिया जो है वह जिम्मेदार होती है। और एक तरह से अगर हम अपने देश की बात करेंगे, शुरुआत में संघीय व्यवस्था की नींव और सारी चीजें जो है उनका काम, मान लीजिए हम जवाहरलाल नेहरू की बात करते हैं पचास से लेकर साठ के दशक में, तो यहाँ पर तीन कथन आपको दिए हुए हैं। फर्स्ट आपसे कहता है कि इस दशक में यह केंद्र के साथ साथ राज्य भी कांग्रेस के प्रभुत्व का काल था। It was also a period of Congress dominance over the centre as well as the state. The relation between the centre and state remain quite normal during this period. बहुत शांत रहे केंद्र और राज्यों के संबंध। Congress dominance decline somewhat in the large number of state opposition party come to power. Next ये कहा जा रहा है कि जो कांग्रेस डोमिनेंस है वह डिक्लाइन होने लगा था, कम होने लगा था। तो 1950 से 60 जब हम स्वतंत्र भारत में राजनीति है ना, जो आपका वो आ, आपका NCERT वाला बुक है उसको पढ़ोगे ना, तब आपके ये चैप्टर सारे क्लियर हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखो कि 50 से 60 के एरा की अगर हम बात करेंगे तो ये एक ऐसा समय था बच्चों जब कांग्रेस का प्रभुत्व था, और अगर कांग्रेस का प्रभुत्व था तो ये तो गलत हो गया कि जो डोमिनेंस है वह डिक्लाइन होने लगा था, है ना। सेकंड भी सही है कि चूंकि प्रभुत्व था, शुरुआत में इतनी पार्टियां नहीं थी, केवल कांग्रेस का वर्चस्व था, ठीक है, केंद्र में भी राज्यों में भी, तो इसलिए कोई इस तरीके का डिस्प्यूट नहीं उठता था। तो केंद्र और राज्यों के जो संबंध थे वह शांतिपूर्वक थे, क्योंकि बहुत सारे जो राज्य वह अपने विकास के लिए केंद्र पर निर्भर है, केंद्र के द्वारा दिए गए जो पैसा है, जो अनुदान है, उस पर निर्भर है, ठीक है। तो बच्चों शुरुआत में जो ठीक चीजें हैं वह ठीक थी, पचास से साठ के दशक की बात है कि यहाँ पर जो चीजें हैं वह ठीक थी, ठीक है। तो यहाँ पर थर्ड रॉन्ग है एंड फर्स्ट एंड सेकंड जो है वह सही है, तो करेक्ट क्या ऑप्शन नंबर ए। अब देखो आगे देखते हैं, ठीक है, कुछ पॉइंट्स मैं आपको लिखवा देती हूँ, समझा देती हूँ कि जब हम फर्स्ट बात करेंगे केंद्र राज्य संबंध की, केंद्र राज्य संबंध, और ये जो केंद्र राज्य संबंध थे ये प्रभावित होते रहे पॉलिटिकल प्रोसेस से, ठीक है, ये प्रभावित हो रहे, होते रहे किससे, जो एक्चुअल प्रोसेस थी पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स की। और ऐसे में हम एक दशक की बात करते हैं कि 1950 से लेके 1950 से लेके अगर हम 1960s की बात करें बच्चों, तो इसके आसपास देखो कि ये जो पीरियड था ना, ये जो पूरा एरा था, उसमें कांग्रेस का वर्चस्व था।
अब देखो कांग्रेस का अगर यहाँ पर डोमिनेंस है तब सीधी सी बात है कि ना केवल केंद्र में था, ना केवल केंद्र में था बल्कि स्टेट में भी था, और इसलिए जो सारे स्टेट है वह एकदम शांत थे, तो बहुत ही ज़्यादा जो रिलेशन है वह क्वाइट थे, नॉर्मल थे, ठीक है। और उसके पीछे रीज़न था कि जो स्टेट है वह डिपेंड था राज्यों, वह डिपेंड था अपने डेवलपमेंट के लिए किस पर, सेंट्रल गवर्नमेंट पर। तो योजना आयोग बढ़िया आराम से नीतियां बनाता था, राज्य उसको लागू करते थे। लेकिन बच्चों अब जो समय है वह थोड़ा सा बदल गया, ठीक है। ये तो 50 से 60 की बात हो गई, अब बात आ गई 1960 के बाद से। तो 1960 से लेकर जो कांग्रेस का डोमिनेंस है वह थोड़ा सा कम होने लगा था, ठीक है। 19 अगर हम 60 के बाद की बात करें बच्चों तो यहाँ से जो अब देखो प्रॉब्लम कैसे शुरू होगी, कांग्रेस का जो डोमिनेंस है ये डिक्लाइन होने लगा, कम होने लगा। डिक्लाइन वर्ड को याद रखना या डोमिनेंस वर्ड को याद रखना। तब ऐसे में क्या हुआ कि ये डिक्लाइन कैसा कैसे हुआ, because of large number of जो पार्टीज थे, large number of opposition party. पहले कोई और पार्टियां थी नहीं, लेकिन अब तो जो है वह बहुत ज़्यादा जो अपोजिशन पार्टीज हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वह अस्तित्व में आ गया था, आ गई थी। और बच्चों इन्होंने अब खुद बताओ कि ये सारी चीज़ें केंद्र के पास रखेंगे या अपने पास मांगेंगे कुछ अधिकार। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट ऑफ ऑटोनॉमी, स्वायत्तता की जो मांग है, जो कॉन्सेप्ट है, जो अवधारणा है, ये यहाँ से आने लगती है, स्वायत्तता, ठीक है, और अधिकारों की मांग। तो यहाँ पर स्वायत्तता की मांग होने लगी। अब देखो तीसरा स्टेज क्या आया, जो तीसरा स्टेज आया कि यहाँ पर एक तरीके से कांग्रेस का जो वर्चस्व था वह ना केवल डिक्लाइन हुआ बल्कि एक तरीके से बच्चों खत्म ही हो गया। और वो जो समय था वो था आपका नाइनटीन नाइंटीज़, ठीक है। तो यहाँ पर कांग्रेस का जो डोमिनेंस है, जो वर्चस्व था, ये जो वर्चस्व है वह एक तरीके से वर्चस्व खत्म हो गया, ठीक है। पार्टी थी, लोग थे, नेता थे, पर डोमिनेंस जब एंड हुआ बच्चों तो यहाँ पर ये सेकंड एरा शुरू हो गया कॉन्सेप्ट ऑफ ऑटोनॉमी का। यहाँ पर एक दूसरा युग शुरू हो गया जिसमें और भी ज्यादा स्वायत्तता की मांग की जाने लगी। तो इस तरीके से केंद्र और राज्य के जो संबंध है वह राजनीतिक परिस्थितियों से निर्धारित होते हैं। अगर मान लो आपको कभी इस तरह का स्टेटमेंट आए तो तब आप इसको आराम से लिख सकते हैं, ये सारे जो कॉन्सेप्ट हैं वो, ठीक है। क्लियर साइड हो रही हूँ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, वैसे साथ साथ लिखते रहा करो, ज़्यादा बेस्ट यही है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं डिमांड फॉर ऑटोनॉमी, ठीक है। हमने क्या देखा कि यहाँ पर ऑटोनॉमी की डिमांड होने लगी, और सेकंड हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है, सेंटर स्टेट रिलेशन हो गया। सेकंड अब हम देखेंगे डिमांड फॉर ऑटोनॉमी। इसमें एक क्वेश्चन और कुछ पॉइंट्स मैं बताऊंगी। क्वेश्चंस देख लो पहले।
Why many state even may political party have from time to time demand that state should have more autonomy? क्यों ये ज्यादा स्वायत्तता की जो मांग है वह करने लगे? तो इसमें फर्स्ट है division of power should be change favour of the state. शक्तियों का जो विभाजन है वह राज्यों के पक्ष में बदला जाना चाहिए। सेकंड है इसमें state should have independent source of revenue, ठीक है, and greater control over the resources, demand related to administrative power of the state. तो इस पे याद रखो बच्चों कि अगर ज्यादा स्वायत्तता की मांग की जा रही थी क्योंकि वह ज्यादा शक्तियां चाह रहे थे, ज्यादा संसाधनों पर नियंत्रण चाह रहे थे और जो मांगे हैं वह ज्यादा प्रशासनिक शक्तियों से भी संबंधित थी। और ये तीन ऐसे कारण थे जिस वक्त, जिस वजह के कारण जो राज्य है ज्यादा स्वायत्तता की मांग क्यों करेगा आदमी, और अगर कर रहा है तो किस चीज में चाहेगा। खुद सोचो आप कि अगर राज्य है, कोई गवर्नमेंट है, अगर वह स्वायत्तता की मांग कर रही है तब वो क्यों करेगा मांग, क्योंकि उसको कहीं ना कहीं जो रा, राज, जो शक्तियां केंद्र के पाले में ज्यादा है वो अपने पाले में करना, राज्यों का जो पक्ष है, राज्यों की जो शक्तियां है उसको ज्यादा मजबूत करना, ठीक है। और अगर हम सेकंड देखेंगे कि स्वतंत्र जो स्रोत है, लास्ट इसके पहले हमने क्या देखा कि बहुत ज्यादा जो इंपॉर्टेंट जो पावरफुल रिसोर्सेज हैं, है ना, वो सारे किसके पास है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज केंद्र सरकार के पास है। और ऐसे में राज्य जो है वह ज्यादा स्वायत्तता की मांग करते हैं क्योंकि वह चाहते हैं कि रेवेन्यू पर इनका जो कंट्रोल है वह ज्यादा हो जाए, ठीक है। और साथ ही बच्चों एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, तो इस तरीके से ये तीनों क्या है कि जो ऑटोनॉमी के लिए प्रभावित करते हैं। अब हम बात करेंगे रोल ऑफ द गवर्नर की। Role of the governor presidential rule सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा विवादास्पद यहाँ पर यही वाला टॉपिक था, ठीक है। और अभी वर्तमान में भी अगर हम देखें तो गवर्नर की जो भूमिका है वह क्यों हाल ही में क्यों विवादास्पद रही, इस तरीके के क्वेश्चन यूपीएससी पूछ लेता है। तो एटलीस्ट आपको जो उसका स्टैटिक है वह पता होना चाहिए, करंट का जो सिनारियो है वह भी पता होना चाहिए, और दोनों उन दोनों को मिलाकर आप एक अच्छा जो आंसर है वह लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन है बच्चों कि why the role of governor has always been a controversial issue between the state and the central government. दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, तीन। फर्स्ट है the governor is not an elected office holder, ठीक है, राज्यपाल का जो पद है वह निर्वाचित नहीं होता। Governor is appointed by the central government at sent with the state, ठीक है। राज्यपाल की नियुक्ति, अगर किसी बच्चे को ये फैक्ट सही लग रहा है तब तो फिर आप क्लास छोड़ ही दो।
क्या लिखा है यहाँ पर? द, अब तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। The governor is appointed by the central government assent with the state. अरे अगर यही होता कि राज्यों की सहमति से ही राज्यपाल की नियुक्ति की जा रही है तो फिर मुद्दा ही कहाँ होता, क्यों फिर केंद्र का एजेंट कहा जाता? ये बात गलत होगी ना, क्योंकि हम कितने बार इस चीज को पढ़ चुके हैं कि जो प्रेसिडेंट है वो गवर्नर को अपॉइंट कर रहा है, है ना। तो यहाँ पर जो सेकंड है वह रॉन्ग हो गया बच्चों। One of the most con-, uh, controversial article is constitution is article 356, 356। ये जो अनुच्छेद है ना, ये सबसे ज्यादा विवादास्पद है, ठीक है। किससे जुड़ा हुआ है ये? आपातकालीन प्रावधानों से और राष्ट्रपति शासन से। सो करेक्ट क्या होगा? सेकंड को अगर हम एलिमिनेट करें तब भी इसका आंसर आ रहा था। अगर आप इसको, अ, कर पाते ना तो आप आराम से, आपको नहीं भी पता होता ना अगर फर्स्ट एंड थर्ड, तब भी आप इस आंसर को कर ले जाते, ठीक है। और यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछा था, उसकी बात करते हैं। अच्छा, ये गवर्नर ऑफ द स्टेट की कौन सी विशेष शक्तियां हैं, अभी पहले शक्तियां पढ़ा दूं तब इसकी बात करूंगी, ठीक है। तो देखो हम यहाँ पर आर्टिकल 356 की थोड़ी सी चर्चा करते हैं पहले, बाद में कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे इससे रिलेटेड। तो सबसे पहले देखो बच्चों की सबसे ज्यादा इम्पो-, अ, सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल जो है वह आर्टिकल 356 है, which provide for president rule in any state। ये राष्ट्रपति शासन, ठीक है, ये जो है वह रा-, किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान करता है। और यहाँ पर ये कहा जाता है कि अगर मान लो कोई स्टेट जो है वह कॉन्स्टिट्यूशन के आगे, अ, के प्रावधानों के अनुसार नहीं काम कर रहा है, संवैधानिक तरीके से काम नहीं कर रहा है, तब वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। और राष्ट्रपति शासन लागू करने के लिए जो सिफारिश है वह रा-, राज्यपाल करेगा। राज्यपाल की नियुक्ति जब केंद्र सरकार कर रहा है तो ऐसे में ये जो मुद्दा है विवादास्पद हो जाता है कि ज्यादातर मामलों में हो तो हुआ क्या है कि कभी भी वो, वो चेक ही नहीं किया जा रहा कि क्या सच में ये प्रॉब्लम है, चेक ही नहीं किया जा रहा है कि क्या सच में जो बहुमत है विधानमंडल में वह, अ, वहां की जो सरकार है वह खो चुकी है, उसको चेक किए बिना ही जो है वह राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर देना, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन जाता है, ठीक है। It result in the take over of the state government by the union government. इसका परिणाम ये होता है ना कि जो स्टेट गवर्नमेंट है ना वो किसके अंडर में आ जाती है, यूनियन गवर्नमेंट के अंडर में आ जाती है। इसका ये रिजल्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर the president proclamation has to be rectified by the parliament and president rule can be extended. अब देखो यहाँ से ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा था, ये वाला, कि अगर हम राष्ट्रपति शासन की बात करें तो इसको कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है, तो यहाँ पर 3 ईयर, ठीक है। So president rule can be extended till 3 years. The governor has the power to recommend the dismissal of the, uh, state government and suspension और dissolution of the state assembly. Suspension और dissolution of the This has led to many conflict. In some cases, state government were dismissed even when they had a majority. अगर बहुमत भी है तब भी उसको डिसमिस कर दिया, ये क्या तरीका था? बस यही तरीका तो अपनाया गया और यहाँ से ये जो 356 था ये उठ गया। जैसे कि हम केरला की बात करें, केरला में 1959 में ऐसा हुआ था बच्चों कि मेजो जो बहुमत है उसकी जांच ही नहीं हुई थी कि क्या गवर्नमेंट बहुमत में है या फिर नहीं है, और उसके पहले ही क्या किया, उसको डिसमिस करने का जो बात है वह हो गया। तो इस तरीके से कई ऐसे और केसेस आते हैं। चलो एक क्वेश्चन का आंसर दो। Consider the following statement about inter state conflict. अगर हम अंतरराज्यीय विवादों की बात करें, ठीक है, state have certain claim over territories belonging to neighbours neighbouring state, ये कहलाते हैं बॉर्डर डिस्प्यूट, सीमा विवाद। ठीक है, कि कोई ना कोई जो राज्य है, पड़ोसी राज्य है, वह किसी ना किसी किसी ना किसी क्षेत्र पर कुछ जो दावा है वह करता ही रहता है कि ये क्षेत्र उस राज्य का है। तो इस तरह जो सीमा विवाद है वह इंटर स्टेट कॉन्फ्लिक्ट का कारण है। सेकेंड है, one of the long standing border disputes is dispute between the Maharashtra and Gujarat in city of Belgaum. Belgaum का मुद्दा करंट अफेयर ही बहुत चर्चा में रहा, ठीक है। और अगर आप सभी को ये नहीं पता कि महाराष्ट्र और गुजरात के बीच में है या फिर महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में है, तब करंट अफेयर तो क्या ही पढ़ रहे हैं आप सभी। तो याद रखना कि गुजरात नहीं है इसमें, ठीक है। The dispute over the sharing of river water even more serious because they related to problem of the drinking water and agriculture of a concerned state. तो बच्चों ऐसे में ना केवल सीमा विवाद, ना केवल बॉर्डर डिस्प्यूट है ना, जो इंटर, अगर हम अंतर राज्य अगर हम विवादों की बात करें, केवल केंद्र सरकार से थोड़ी ना स्टेट का विवाद हो रहा है, एक ये भी तो संघवाद को प्रभावित करेगा कि आपस में ही जो राज्य हैं वह लड़ जाएं, और इनके लड़ने के कई कारण हो सकते हैं। तो यहाँ पर यूपीएससी मेंस में क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, इस क्वेश्चन को लिखने की कोशिश करना कि वर्तमान में अगर हम देखें तो इंटर स्टेट जो कॉन्फ्लिक्ट है वह किन किन राज्यों के बीच में है या फिर किन किन क्षेत्रों के बीच में है, एंड साथ ही साथ उसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। तो कावेरी विवाद भी आप लिख सकते हो, आप बेलगांव का जो विवाद है वह भी लिख सकते हो, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट में अगर किसी जगह पर विवाद है तो लिख सकते हो, एमपी और छत्तीसगढ़ में मान लीजिए किसी एक जगह पर विवाद है तो उसका लिख सकते हो। द डिस्प्यूट, तो यहाँ पर इस तरीके से जो शेयरिंग वाटर की हम बात करेंगे ना, कि अगर हम नदी जल विवाद की बात करें, ये बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाते हैं क्योंकि इनका सीधा जो संबंध है वह कृषि से होता है, पीने के पानी से होता है, और ऐसा ही विवाद है कावेरी जल विवाद, ठीक है। तो इस तरीके से सेकंड जो है वह रॉन्ग हो गया, ठीक है। और आपसे इनकरेक्ट पूछा था, याद रखना इनकरेक्ट पूछा था, तो इस तरीके से आंसर क्या हो गया बच्चों? आधे बच्चों ने तो इनकरेक्ट नहीं पढ़ा होगा, पहले ही सोच लिया होगा कि हम होशियार है, फर्स्ट है और जो थ्री है वह सही है। चलो।
एक और क्वेश्चन देखो। अच्छा देखो कि जैसे कि आपका ये जो चैप्टर है इसमें आप देखेंगे कि राज्यपाल की ये जो भूमिका है ना, राज्यपाल का ये जो विवाद है उसको सही करने के लिए एक सरकारिया जो कमीशन है, सरकारिया आयोग, ठीक है, उसकी नियुक्ति की गई थी, जिसने लगभग आप देखेंगे कि 1998 के आसपास उसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी और उसमें उसने सिफारिश की थी कि राज्यपाल अनिवार्य रूप से निष्पक्ष तरीके से चुना जाए, अनिवार्य रूप से, ठीक है, राज्यपाल की जो नियुक्ति है अनिवार्य और निष्पक्ष तरीके से की जाए। यूपीएससी इस बात को पूछती है कब, ये 2019 का क्वेश्चन है, यूपीएससी ने इसको 2019 में पूछा था। Which one of the following suggest that the governor should be, जो मैंने पॉइंट आपको बताया वो इसमें लिखा हुआ है NCERT में, ठीक है। चलो अब इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Governor should be an eminent person from outside the state and should be detached figure without intense political link and should not have taken part in uh, politics in recent past. ठीक है कि बहुत ज़्यादा जो सक्रिय व्यक्ति है, बहुत ज़्यादा जो सक्रिय व्यक्ति है राजनीति में, उसे नहीं बनाया जाना चाहिए। तो और साथ ही में ये सिफारिश किसने की थी? फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन ने, राजमन्नार कमेटी ने, सरकारिया कमीशन ने। बेसिकली इसकी नियुक्ति 83 में हुई थी, सो 83 लिखा है, ठीक है। रिपोर्ट जो है इसने काफ़ी बाद में दी थी, 1998 में दी, 1998, यस बिल्कुल सही है, 1990। तो यहाँ पर सरकारिया जो कमीशन है इसका यहाँ पर ये पॉइंट सही है, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो इस तरीके से हमने आज का जो पूरा चैप्टर है वह देखा, संघवाद, ठीक है, हमने जाना। और आपका होमवर्क क्या था कि ये जो लिस्ट है वह भी आपको याद रखनी है, और जहाँ जहाँ पर मैंने मेंस का क्वेश्चन आपको दिया लिखने के लिए वो भी आपको लिखना है। संघवाद क्या है, ठीक है, डिवीजन ऑफ पावर हमने देखा, union state government and residuary power की बात की, federalism इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में चार बातों को समझा, और भारतीय संघीय व्यवस्था में तनाव के क्या कारण है, कंफ्लिक्ट के क्या कारण है, और ऐसा क्या है जो कि हमारे federalism की अगर हम बात करें तो उसको स्ट्रॉन्ग बनाता है, ठीक है, ऐसे कौन से प्रोविजन है। federalism को हमने समझा, ठीक है, काफ़ी सारे जो क्वेश्चन है वह हमने देखे, जो पहले क्वेश्चन पूछे गए अब तक यूपीएससी में उस पर भी हमने बात की। ये आपका होमवर्क भी है कि आपको एक एक जो लिस्ट है वह याद करना है। और साथ ही हमने ये देखा कि इंपॉर्टेंट जो प्रोविजंस है जो कि एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट को क्रिएट करते हैं उसकी भी हमने चर्चा की, जैसे कि ऑल इंडिया सर्विसेज है, इमरजेंसी पावर्स है, फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, ठीक है, गवर्नर का पावर है।
356 है, 257 है, 33 है, 34 है। तो अगर मान लीजिए क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बन जाए कि कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा पावर देता है, तो एक तो आपका हो गया 257 क्लॉज 1, 33 और 34 हो गया आपका मार्शल, मार्शल लॉ वाला, और आपका 356 हो गया। तो चार ऐसे आर्टिकल हैं जो कि सीधे रूप से यहाँ लिखे हुए हैं, है ना। इसके अलावा और भी हो सकते हैं, जैसे कि आप फाइनेंशियल पावर के आर्टिकल्स देख लो जिसमें केंद्र के पास ज़्यादा रेवेन्यू के रिसोर्सेज है, तो वो आर्टिकल्स हो गए। बेसिकली हमने चार की बात किया, 356, 33, 34 एंड 257, 356, ठीक है। राज्यसभा वाली बात हो गई कि राज्यसभा जो है वह रेक्टिफाई करेगा अगर किसी स्टेट लिस्ट पर आपको नियम बनाने हैं तो पार्लियामेंट को। तो इस तरीके से हमारी जो आज की क्लास है बच्चों ये यही खत्म होती है। Thank you, thank you so much. अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में।